Good evening friends. आज उन्नीस अगस्त है और उन्नीस अगस्त के the Hindu editorial को लेके मैं आपके सामने आया हूँ। <clears throat> ये जो editorial analysis करेंगे आज अपना इसका, उसमें बहुत सीखने के लिए है। इसमें जो जनरल नॉलेज है वो इतना नहीं है, थोड़ा बहुत है, लेकिन English के लिहाज से इसमें वर्ड्स, फ्रेजेस, बहुत टेढ़े मेढ़े शब्द भी इसमें है। तो अगर आप इसको अच्छी तरह से करेंगे तो एग्जाम में आपके ये बहुत काम आएगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले कि अपन शुरू करें, <clears throat> let's look at the quote of the day. ये कोट कहता है, be a first rate version of yourself. Version का रूप होता है, आप अपने ही पहले रेट के, जैसे सिटीजन होते हैं ना, second rate citizen, first rate citizen, तो आप अपना ही पहला फर्स्ट रेट का, ठीक है ना, आपका वो वर्जन बनो, मतलब स्वरूप बनो, instead of a second rate version of somebody else. किसी और का अगर आप किसी की नकल करके <clears throat> उनकी ज़िंदगी जैसी अपनी ज़िंदगी डालोगे तो आप तो ये सेकंड रेट वर्जन बन गए, उनके वर्जन बन गए ना, स्वरूप रूप, तो वो ठीक नहीं है। इसका अर्थ ये हो गया आप जो हो वो रहो, ठीक है ना, आपका किसी और की नकल मत करो। नकल तो नहीं करनी चाहिए, लेकिन उसको एमुलेट जरूर करना चाहिए। एमुलेट समझते हो ना आपका, कि उसके जैसा बनने की कोशिश करना, ये तो हमको करना चाहिए। एमुलेट करने का अर्थ होता है किसी सक्सेसफुल व्यक्ति की जीवन की नकल करना, लेकिन जरूर नहीं उसके जैसा बनो, ठीक है, उससे आपने प्रेरणा लेनी है, ठीक है ना। एक लड़का था, उसका बड़ा भाई बहुत <clears throat> intelligent था, बहुत बढ़िया जॉब भी लगी उसकी। तो टीचर ने उसको कहा, छोटे वाले भाई को, जो उनका स्टूडेंट था, you should emulate your elder brother. ये बोलना आना चाहिए आपको। इसका मीनिंग हो जाएगा आपको अपने बड़े भाई का अनुकरण, अनुसरण नहीं, अनुकरण करना चाहिए, उनकी नकल करनी चाहिए, उनका जैसा बनने की कोशिश करनी चाहिए। एनीवे, आज का जो editorial है उसका शीर्षक ही खतरनाक है और ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। Erring on the right side, sorry erring on the side of caution. ये एक फ्रेज है, ये err on the side of caution. और मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि अगर इसको आपने ढंग से नहीं पढ़ा तो इन शब्दों को देख के उसका अर्थ कभी नहीं जानोगे। पता है इसका मीनिंग पॉजिटिव है, भले इसके अंदर आपका वर्ड आपका अर है, आर तो पता है आपको आर का मतलब गलती करना होता है, होता है ना आपका। आर का मतलब क्या होता है? To make a mistake. दो मिस्टेक कभी नहीं कहते हैं। आर का अर्थ होता है टू मेक अ मिस्टेक, गलती करना, ठीक है। एक बॉस ने अपने एक आदमी को डांटा कि if you are again, इसका मतलब क्या हुआ कि आपने अगर एक बार गलती और की तो I will sack you, fire you.
ठीक है, एक्स you या गिव you the boot, सब क्या मैंने नौकरी से निकाल देना होता है। अगर आपने दोबारा गलती की तो मैं आपको नौकरी से निकाल दूंगा। अब इस फ्रेज में अर होते हुए भी इसका मीनिंग पॉजिटिव है। सपोज करो कि ऐसी सिचुएशन थी कि मैंने मेरे घर में कुछ गेस्ट आने वाले थे <clears throat> खाना वाना खाने के लिए, तो जो आने वाले थे उन्होंने कंफर्म भी किया, तो टोटल मिला के लोग हो रहे थे दस, ठीक है। तो मुझे दस का ही एक्चुअली खाना बनाना बनवाना चाहिए था, लेकिन मैंने क्या सोचा कि बाई चांस ज़्यादा आ गए तो क्या करेंगे एंड टाइम में रात को तो खाना बनेगा भी नहीं, ठीक है। तो मैं कैसे कहूँगा, आई अर्ड, ठीक है, on the side of caution, ध्यान से पढ़ना बच्चों, इसको पहले कह रहा हूँ आपका, and made food for fifteen people, और पता कितने आए दस की जगह तेरह आ गए। तो एक बार तो आपके पाँव फूल हो गए, फूल फूल गए, दस से ज़्यादा आ रहे थे आप, लेकिन जब आपके बारह ही आए या तेरह ही आए या पंद्रह ही आए तो आपको चिंता नहीं, पंद्रह का खाना बना हुआ है तो सत्रह अठारह लोग तो खा ही सकते हैं, घर वाले बाद में खा लेंगे। अब आपको ये मीनिंग क्लियर हो जाना चाहिए। आई अर्न, इसका मतलब मैंने क्या, मैंने ज़्यादा <clears throat> वो किया, क्या मैंने ज़्यादा कॉशियस कॉशियस <clears throat> मैं इसको एक बार और समझा देता हूँ आपको। इसका मीनिंग होता है टू बी एक्स्ट्रा केयरफुल, ठीक है ना, रादर देन टेकिंग रिस्क। सो अगर मैं रिस्क लेता तो वाइफ को कह देता यार जो आएंगे देखी जाएगी क्या है, चार पांच रोटी बना देंगे, लेकिन फिर मैंने सोचा यार प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है ना आपका। सो, दस आने वाले थे या बारह आने वाले, पंद्रह का खाना बनाया। पंद्रह से मतलब मेरा ये भी हो गया था कि पंद्रह आए नहीं आएंगे वैसे, लेकिन अगर पंद्रह भी आ गए तो पंद्रह का पंद्रह लोगों का खाना बना हुआ सत्रह अठारह खा सकते हैं। तो फिर मैंने क्या किया, तो मैं कहूँगा I erred on the right side of caution and made food for fifteen people. Are getting point? एक लड़को किसी ने बताया कि इसमें से कोई क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, एकेडमिक एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन चलो उसने कहा जो जो बताया इंपॉर्टेंट वो तो किए, लेकिन जो जिसमें कहा गया था ना कि नहीं आएंगे उसको भी उसने रात को पढ़ा और मन में सोचा कि अगर दो तीन आ गए तो सवाल तो मैं कर ही लूंगा, और आ गए फिर क्या कहेगा वो, ये तो कहेगा I erred on the right side of caution and also studied these unimportant questions and in fact some questions were asked in the exams from these chapters. तो आपने क्या किया, you erred on the side of caution. इसका अर्थ होता है कॉशन के साइड में आपने गलती की, सावधानी के साइड में, और गलती एक्चुअल गलती नहीं है वो आपका केयरफुल स्टेप था जिसके कारण आप बच गए, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता था। तो मुझे बताओ आपको, मेरे को इतनी देर में तो इसका टॉपिक समझाने लगे आपको, I hope कि सबको समझ आ गया होगा ये, ठीक है। तो आगे चलिए आपका ये जो टॉपिक था इसकी सब हेडलाइन ये थी, the Supreme Court is again. अब अगेन का इस्तेमाल कर रखा है, इसका मतलब हालांकि इसमें जिक्र नहीं है, इसलिए शायद सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी इस बात को डिक्लाइन किया होगा। डिक्लाइन करने का तो होता है मना कर देना, तो रिफ्यूज। आप पढ़िए इसको, ये सेकेंड हेडलाइन है, हाँ ध्यान रखना आप। The Supreme Court has again declined to weigh in on the legality of ex sex selective abortion rules. तो पहले भी कहीं मुद्दा आया होगा तो उसने मना कर दिया, इसमें हम डिस्कस नहीं करेंगे। अब इसके अंदर भी बहुत कुछ सीखने के लिए, एक तो ये फ्रेज है वे इन, है ना आपका। वे इन का तो होता है, ठीक है, किसी मुद्दे पर डिस्कशन करना। वे इन आपका बहुत अच्छा फ्रेज है आपका, ध्यान आपका, ठीक है। समझो कोई छात्रों का मुद्दा था और प्रिंसिपल साहब को लोगों ने रिक्वेस्ट किया कि आप थोड़ा सा इसमें आप भाग लें और इसको डिस्कस करके सुलझा दें इसको प्रॉब्लम को। तो if I से कि the principal decline to weigh in on this problem, तो उसने इस प्रॉब्लम को डिस्कस करने से मना कर दिया। आप समझ आ गया वे इन, ठीक है। उसके बाद में आप चाहो तो ऑन का भी प्रयोग कर सकते हो जिस चीज़ पर आपने बात करनी है। अब इस सेंटेंस दोबारा पढ़ो आप। वे इन का अर्थ होता है to involve oneself. My God, ये कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इन अ डिस्कशन, अपने आप को किसी डिस्कशन में इन्वॉल्व करना, ठीक है। I am sorry, I refuse to weigh in on this issue, इस इशू को मैं डिस्कस करना नहीं चाहूँगा और आप लोगों से तो बिल्कुल नहीं करना चाहूँगा, ठीक है, ठीक है। अब इसका मीनिंग समझो। Supreme Court has again decline means refused, ये तो आता ही है, बीस बार आ रखा है पहले भी। डिक्लाइन का मतलब एक कमी भी होता है, ठीक है ना आपका, डिक्रीज भी होता है बच्चों, ध्यान रखना आपका नाउन के रूप में, है ना, ठीक है, ये भी आना चाहिए आपको decline. If I say there is a decline in the popularity of this party, popularity of this party, इस पार्टी की लोकप्रियता में, ठीक है ना आपका, कमी आई है, कमी है। और दूसरा डिक्लाइन का वर्ब के रूप में अर्थ होता है टू रिफ्यूज, मना कर देना, टू रिफ्यूज। आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, थोड़ी सी अभी ठीक हुई है खाना खा के, तो मैं रात को कर रहा हूँ। और बच्चों अगर ये पूरा नहीं हुआ तो कल सुबह मैं जल्दी उठ के इसको आपको कर दूंगा, लेकिन तारीख इसकी आज ही लगाऊंगा, ठीक है। मेरी घड़ी में अभी दस बज के चालीस मिनट हो रहे हैं और मेरे को थोड़ी सी दवाएं लेनी है। एनीवे, अब इसको दोबारा पढ़ो।
सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन रूल का अर्थ होता है सेक्स पे आधारित अबॉर्शन यानी गर्भपात के नियम। उसकी लीगलिटी के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है ना, मना कर दिया डिस्कशन करने के लिए। उनका उन्होंने कहा हम इसको डिस्कशन नहीं करेंगे, और शायद पहले भी किया होगा, कोई कारण होगा, हमको नहीं पता। समझ आ गया सेंटेंस के नहीं? Sex selective abortion rule, abortion का अर्थ क्या होता है? Termination of pregnancy is called abortion. ये वर्ड सबको आना चाहिए, अबॉर्शन का टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, ठीक है, यानी गर्भपात सिंपल भाषा में। लेकिन इसको ऐसे बोलना सीखो, टर्मिनेशन कभी हिंदी में थोड़ी पूछेंगे गर्भपात आपको अंग्रेजी में, ठीक है, ये बताना पड़ेगा तो आपको ये बोलना पड़ेगा कि अबॉर्शन क्या होता है। अबॉर्शन का अर्थ हो गया टर्मिनेशन, टर्मिनेशन का समाप्ति करना, और प्रेगनेंसी का अर्थ हो गया गर्भ, तो गर्भ को गिराना, गर्भपात कराना, ये सिंपल मीनिंग तो यही है इसका। और सेक्स सेलेक्टिव का अर्थ हो गया कि ऐसे गर्भपात जिसमें माँ बाप बच्चे के जो जेंडर है उसका सिलेक्शन करें। अब हिंदुस्तान में ये बहुत गंद पड़ी हुई है, क्या करें, ठीक है, तो माँ बाप अगर पता लगे कि लड़की है तो गर्भ गिरा देते हैं, तो ये बहुत इलीगल है। तो इसकी लीगलिटी के ऊपर, ठीक है ना, लीगलिटी का अर्थ क्या होता है? इसकी वैधता पे, वैलिडिटी पे, लीगल वैलिडिटी, इसको कहते हैं लीगलिटी, ये भी बढ़ाना चाहिए। इसकी लीगलिटी पे उन्होंने डिस्कशन करने से मना कर दिया। वैधता, वैलिडिटी, लॉफुलनेस, ये कानून रूप से ये मान्य है या नहीं है, इसको कहते हैं लीगलिटी, ठीक है। कोई मकान किराए पे ले रहा था, उसने अपनी कंपनी खोल रही थी वहाँ, तो किसी ने कहा अरे इसकी लीगलिटी चेक कर लेना भाई, तो उसका मतलब क्या हुआ, ये लीगल है या नहीं है, ये मालिक भी सही है या नहीं है, उसकी कागज़ मांगो, चेक करो, ऐसा इसको कहते हैं लीगलिटी। देखो अभी मैंने आपकी सेकंड जो उसका <laughs> वो है वही पढ़ा है। एनीवे आगे चलिए, I hope it is clear. Weigh in आ गया, ठीक है, to get involve in a discussion, यानी discussion decline to weigh in, ठीक है। तो इसकी लीगलिटी पे, इसकी वैधता पे, कानूनी वैधता पे डिस्कशन करने से सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर मना कर दिया। फिर बोला हुआ है इसमें तो हमें पता नहीं है, लेकिन हुआ होगा तो तो दोबारा लिखा उन्होंने अगेन। अब आगे बढ़िए, चलो आज ये पैराग्राफ करते हैं, बाकी मैं कल आपको सुबह कर दूंगा ये, ठीक है। ये तो मेरी तबीयत थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है। लास्ट वीक, पिछले हफ्ते, the supreme court deferred, मैंने कहा ना बात बात पे इसके शब्द हैं, आप लोग क्या करोगे आप, मैं इसको नीचे लेके आता हूँ आप ताकि इसके बराबर आ जाए, ठीक है। नाउ ये वर्ड है डेफर। डेफर का अर्थ होता है पोस्टपोन करना, ठीक है, पुट ऑफ करना, ठीक, कैंसिल करना नहीं है, उसको आगे बढ़ाना। और प्रोनाउंसमेंट का तो होता है, प्रोनाउंस समझते हो, उच्चारित करना, तो प्रोनाउंसमेंट का अर्थ क्या हो जाएगा, ऑफिशियल अनाउंसमेंट, ये तो इसका प्रोनाउंसमेंट। तो जब कोर्ट आ, आ, क्या कहते हैं इसके बारे में डिसीजन देता है, निर्णय देता है, तो उसको प्रोनाउंसमेंट कहते हैं, ठीक है। तो लास्ट वीक सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि सेंटर के कंट्रोवर्शियल नोटिफिकेशन जो अब लैप्स हो चुका है, लैप्स समझ गया आपका, जो आपकी कानून रूप से वैधता जिसकी नहीं रही, भाई समझ लो कि ऐसे रूल हैं कि आपको पाँच तारीख तक <clears throat> इसको दोबारा सबको इशू करना है और आपने किया नहीं तो लैप्स हो गया। हर चीज़ के लैप्स समझते हो, लैप्स लैप्स का तो वैधता समाप्त होना। लैप्स के बहुत सारे मीनिंग है, लैप्स का गलती भी होता है, बताता हूँ अभी आपको, ठीक है। लैप्स आपको वर्ब भी है, तो पहले वर्ब के बारे में बता दूँ आपको, तभी तो ये वर्ब के रूप में now lapsed, जो जिसके वैधता भी समाप्त हो चुकी है। अगर मैं आपको कहूँ कि your licence has has lapsed, तो इसका अर्थ क्या, आपके लाइसेंस की वैधता समाप्त हो गई है। और ये कानून रूप से इंपॉर्टेंट है कि लाइसेंस है किसी चीज़ का, चाहे दुकान का हो किसी का भी हो, उसकी जो लास्ट डेट होती है उससे पहले आपने उसका रिन्यूअल कराना, नहीं तो वो कहेगा तो ये तो ये तो लाइसेंस अब ये लैप्स्ड है, ये वैलिड नहीं है, ये इनवैलिड हो गया है। तो लैप्स का अर्थ होता है टू बिकम इनवैलिड। इनवैलिड तो समझ जाओगे बच्चों वर्ब के रूप में, टू बिकम इनवैलिड, अमान्य हो जाना, ठीक है। और लैप्स का मतलब क्या हुआ, लैप्स का मतलब गलती भी हो गया वर्ब के रूप में, ठीक है। तो मेक अ मिस्टेक, नहीं सॉरी नाउन के रूप में, हाँ नॉट गलती, a mistake. If I say you have committed a serious lapse, you have commit का मतलब करना होता है बच्चों, you have committed a serious lapse, तो आपने बहुत बड़ी सीरियस गलती कर दी है, ध्यान रखना आप, ठीक है। एंड लैप्स का मतलब जैसे लाइसेंस लैप्स हो गया, उसकी समय अवधि चली गई, तो लैप्स का अर्थ होता है समय अवधि, ठीक है ना, आपका पीरियड, ये भी ध्यान रखना आपका, ठीक है। हाँ, if I say he joined या रिजॉइंड कर दो, चलो छुट्टी गया फिर आपका वो एब्सेंट हो गया, and he rejoined his duties, rejoin समझ आ गया बच्चों, उसने अपनी ड्यूटी ज्वाइन की after a lapse of, after ऐसे करना आप मत करना सरकारी नौकरी में, नौकरी चली जाएगी। He rejoined his duties after lapse of six months, तो छः महीने के अंतराल के बाद में उसने अपनी छुट्टी, अब मेरे को एक एक शब्द ऐसे कराऊंगा ना, तो कह रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, कराना जरूरी है, नहीं तो लैप्स भी नहीं आएगा आपको, ठीक है। समझ आ गया आपका।
अब ये सेंटर का now lapse कैसे हुआ वो बाद में पता लगेगा आपको, इसमें आगे आएगा। और इसको कंट्रोवर्शियल बोला है लेखक ने। कंट्रोवर्शियल क्या हुआ कि जिसके ऊपर बहुत सारी, ठीक है ना, आपको कंट्रोवर्सी चल रही है, विवादित है जो, तो उसकी लीगेलिटी के ऊपर, फिर वही लॉफुलनेस के ऊपर, वैलिडिटी के ऊपर कोर्ट ने, ठीक है ना, आपका जो प्रोनाउंसमेंट था उसमें कुछ आपका उसने फैसला देना था या कोई रिमार्क ही देना था, उसको उन्होंने डेफर कर दिया, उसने उन्होंने को पोस्टपोन कर दिया, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन किसके बारे में था? Relating to the rules of the law, उस लॉ के रूल्स। देखो बच्चों, लॉ बड़ा होता है, लॉ के अंदर बहुत सारे रूल्स होते हैं। और ये लॉ लॉ किसके बारे में था? बैनिंग सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शंस। और ये जो लॉ था ये था कि आपने सेक्स के आधार पर अबॉर्शंस नहीं करने, उसके ऊपर निषेध था। बैन का मतलब क्या हुआ? जिसके ऊपर निषेध हो, मना हो, ठीक है ना आपका। तो ये सुनने समझ आया आपको कि पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है, केंद्र के कंट्रोवर्शियल नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन का अर्थ होता है, सबको पता है नोटिफाई क्या होता है, विज्ञप्ति। तो कंट्रोवर्शियल का मतलब जिसके ऊपर विवादित विज्ञप्ति थी, जिसका संबंध सेलेक्टिव एबॉर्शंस को बैन करने वाले कानून के नियमों से संबंधित थे, उसके ऊपर अपना प्रोनाउंसमेंट यानी अपना जजमेंट उन्होंने डेफर कर दिया। और डेफर करते हो क्या, उसको उन्होंने पोस्टपोन कर दिया। एक डेफर का मीनिंग और होता है, वो मैं आपको बता दूं। टू डेफर टू समबडी, पता है इसका अर्थ क्या होता है? टू एक्सेप्ट, ठीक है ना आपका, समबडीज ऑर्डर्स, ध्यान रखना, आउट ऑफ रिस्पेक्ट। तो दूसरे शब्दों में डेफर का मतलब शो रेस्पेक्ट भी होता है। I always defer to my boss's advice. इसका मतलब क्या हो, मैं अपनी बॉस के एडवाइस हमेशा मानता हूँ क्योंकि मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, हालांकि भले आप मन से ना करें। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डेफर आपका, ठीक है। ये आपको समझ आया कि नहीं आया? I defer to my boss's advice means, एक बार मैं उसको डिक्शनरी में आपको दिखाई देता हूँ, एक सेकंड रुको यार। इसलिए मैं कह रहा था ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सेंटेंस दे दूँ आपको वर्ब के रूप में, चलो पूरा एंट्री देख लो आप, एक सेकंड बताता हूँ अभी आपको। देखो आप, एक तो डेफर का अर्थ बच्चों ये है, क्या लिखा देखो, एक ही लपड़ा थोड़ी होता होगी।
देखो डिक्शनरी एंट्री है ये, एक तो इसका अर्थ हो गया, ठीक है, to delay something until a later time, यानी to postpone. My bank has agreed to defer the repayments on my loan, जैसे अभी सरकार ने सबके लिए किया है। I am still a student, तो उन्होंने मेरे वो लोन के ऊपर जो अदायगी थी, रिपेमेंट था, वो डेफर कर दिया है कि अभी तुम पढ़ रहे हो, ठीक है, अभी पढ़ के निकल जाओ, नौकरी करो, उसके एक साल के बाद में फिर देना शुरू करना, ठीक है। और सर ने दे रखा आपको डिक्शनरी का, जिसमें लिखा हुआ है can we defer making a decision until next week, ये फैसला अगले हफ्ते तक कर दें यार, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। तो आप समझ आ गया। और दूसरा डेफर का मीनिंग ये है हाँ, आपको पढ़ाना पड़ता है मेरे को बच्चों, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, ठीक है। और कई बच्चों को तो परवाह ही नहीं है कि यार डेफर के मीनिंग भी नहीं आता हमको। ये फ्रेजल वर्ब है, to allow someone or something to make decisions for you or tell you what to do even if you disagree with them because of your respect for them. आप समझ आ गया आपका, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, I have to defer to my boss on important decisions, तो मेरे को बॉस के इंपॉर्टेंट डिसीजन मानने पड़ते हैं, ठीक है। I defer to your judgement, जो आपने फैसला दिया है मैं उसको मानता हूँ। समझ आया बच्चों की नहीं आया भाई? हाँ, तो एक एक शब्द को सीखना आपने, ठीक है। और किसी चीज़ को डिले करने का नाम होता है डेफरमेंट, इसका सिनोनिम हो जाएगा पोस्टपोनमेंट, ध्यान रखना, इसका सिनोनिम हो जाएगा पोस्टपोनमेंट। टीचर को कितना ध्यान रखना पड़ता है। और आदर के आदर के रूप में डेफरेंस का अर्थ होता है रिस्पेक्ट, ये ध्यान, दोनों का ध्यान रखना, दोनों एक ही वर्ड से बने हुए हैं लेकिन दोनों को बिल्कुल अलग हैं, राइट। इसलिए एप्लीकेशन लिखते समय आप ऊपर लिख सकते हैं, ठीक है ना, विथ ड्यू डेफरेंस, जैसे लिखते हैं ना विथ ड्यू रिस्पेक्ट, हाँ सा, सादर, तो उसकी जगह आप लिख सकते हो with due deference, no problem, ध्यान रखना। तो इसमें डेफरेंस का मतलब रिस्पेक्ट हो जाएगा बच्चों, ध्यान रखना, वेनरेशन, रेफरेंस, सब बढ़ानी चाहिए आपको, रेफरेंस, रिस्पेक्ट, और क्या बोला मैंने अभी भूल गया मैं खुद ही, ठीक है ना आपका, ये मैंने वर्ड बोला था खुद ही भूल गया मैं। एनीवे ये तो पढ़ो आप, रिस्पेक्ट, रेफरेंस, ठीक है ना। और रेफरेंस का जो वर्ब होता है वो रेवर होता है, रेवियर, सॉरी रिवियर, ये वर्ब है, इसका अर्थ होता है टू रिस्पेक्ट।
खाली इसको पढ़ के एक एक दो दो शब्दों को सीख के नहीं सीखा जाता, बहुत बारीकी से सीखना पड़ेगा। तो ये नीचे चला गया है। तो इस सेंटेंस का, इतने सेंटेंस का अर्थ है बच्चों कि पिछले हफ्ते कोर्ट ने जो अपना अनाउंसमेंट था, ठीक है, सेंटर के जिसकी वैधता समाप्त हो चुकी थी, उस कंट्रोवर्शियल नोटिफिकेशन के ऊपर, ठीक है ना, आपका नोटिफिकेशन का अर्थ होता है विज्ञप्ति, जिसका संबंध, ठीक है, सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन पे बैन करने के लॉ के नियमों से जुड़ा हुआ था, उसके ऊपर अपने प्रोनाउंसमेंट ऑफ जजमेंट को उन्होंने, ठीक है ना, पोस्टपोन कर दिया, यानी <clears throat> pronouncement नहीं किया, ठीक है, उसका उद्घोषणा उन्होंने नहीं की। द जजेस viewed the matter as close for now, और जजों ने उस मैटर को अभी क्लोज समझा, ठीक है, इसको क्लोज समझ लो आप। As the April four notification, अभी हमने पढ़े नहीं है तो ज़्यादा नॉलेज हमको है नहीं, इतना अपने को पता लग रहा है कि चार अप्रैल को सरकार ने कोई नोटिफिकेशन निकाला था। अप्रैल फोर नोटिफिकेशन, परटेन का अर्थ होता है से संबंधित, परटेन का अर्थ क्या होता है, ये वर्ब है, इसका अर्थ होता है टू रिलेट टू, ठीक है। अगर किसी को यही कह रहा हूँ कि this does not pertain to you, इसका मीनिंग होता है इससे आपका कोई संबंध नहीं, this does not pertain to you, ठीक है, समझ गए बच्चों। तो इसका जिसका संबंध था इससे P C P N D T से, ये जो आपका अब्रिविएशन है ये याद रखना, आपके जीके में काम आ सकता है, pre conception and pre natal natal diagnostic techniques, इसके ऊपर था, ठीक है। और सरकार ने इसको, उस नोटिफिकेशन को, ठीक है ना, आपका एक्सपायर होने दिया, उसको रिन्यू नहीं किया उन्होंने। Left to expire by the government on June thirty, June thirty को सरकार ने उसको लैप्स होने दिया। एक्सपायर का मतलब उसकी वैधता समाप्त होने दी। अगर उससे पहले नोटिफिकेशन निकाल देते हैं नया, इसके पीछे बैकग्राउंड थोड़ा आपको बताता हूँ एक्चुअली हुआ क्या। तो ये कई प्रॉब्लम आ रही है, और ये ये ऐसा नहीं है कि जून थर्टी का है, ध्यान रखना, ये अभी का तो है बीस का। तो हुआ क्या, कोरोना वायरस काफ़ी फैल गया था, और इसके जो नियम है ये सारे, इनके तहत कई सारे आपके सूचनाएं जो है आपका हॉस्पिटल के स्टाफ को, जो डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं जहाँ सोनोग्राफी, अल्ट्रासाउंड वगैरह होता है ना, उनको सरकार को भेजनी पड़ती है। अब सब लोग बिजी थे, ठीक है, मेडिकल स्टाफ की वैसे कमी हो रही थी, तो सरकार ने इसके ऊपर नहीं किया, जानबूझ के नहीं किया उन्होंने। अब समझ आ गया आपके।
और क्या हुआ, ऐसे हर जगह हुआ। बैंकों ने अपने जो लेने थे, अब लोगों के पास जॉब नहीं है तो उनकी जितनी भी किस्तें थी वो सरकार ने, ठीक है ना, आपका डेफर की की ना, तो ऐसे बहुत सारे लोगों का हुआ आपका कि वो कह दिया कि भैया आप घर बैठे रहो, ठीक है, और जितनी तनख्वाह मिलती है उससे अपना काम चलाओ, ठीक है, क्योंकि समस्या बहुत भयंकर हो गई थी। अभी तो बात अभी की तो बात है ये, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो इस ये अप्रैल चार का जो नोटिफिकेशन है आपका, ठीक है, जिसका संबंध इससे था, ठीक है ना, P C P N D T से, ठीक है, तो इसको गवर्नमेंट ने जून तीस को एक्सपायर होने दिया। अगर एक्सपायर नहीं होता तो क्या होता, इसमें से बहुत सारे मेडिकल स्टाफ इसी काम में लगे रहते और मेडिकल स्टाफ की वजह से ही ज़बरदस्त कमी थी, है ना। बहुत से लोगों के एक्सरे करने हैं तो इसको इसको करेंगे, रिकॉर्ड बनाएंगे या एक्सरे करेंगे, प्रॉब्लम हो गई थी। तो जो ऐसे होता है, सरकार को कभी जो इम्पोर्टेंट चीज़ें होती हैं उस पर डिसीजन पहले लेना होता है। तो अभी आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, थोड़ा मैंने बैकग्राउंड आपको बता दिया, समझ आया? आप बच्चों यहाँ से लगाकर जो आगे वाला है ना वो हिसाब किताब, वो मैं आपको अभी मेरी थोड़ी श्रद्धा नहीं हो रही है, ठीक है, तो ये मैं आपको बाद में करा दूँ, चलेगा आपको? तो ये पैराग्राफ करा दूँ इतना वाला, ठीक है ना। एक्चुअली जब इसने ये मिनिस्ट्री ने एक गजट नोटिफिकेशन निकाला, ठीक है ना, आपका एक राजपत्रित विज्ञप्ति उन्होंने निकाली, तो इसके ऊपर उन्होंने स्टे नहीं लगाया, किसने, एपेक्स कोर्ट ने। और इसमें उन्होंने जैसे ऊपर हमने फ्रेज किया था ना, err on the side of caution in June, तो इन्होंने भी ऐसे ही किया। उन्होंने ये सोचा इसमें स्टे लगाने के बजाय, है ना आपका, इसको स्टे नहीं लगाना बेटर है, क्योंकि स्टे लगा देंगे इसके ऊपर तो जो पहले जो एक्शन होना था वो होगा। अगर उस फिर उस एक्शन को करने के लिए बहुत सारा मेडिकल स्टाफ लगता, फिर देश को आपके उनकी जरूरत थी, तो कैसे चलता आपका। The apex court similarly erred on the side of caution in June, तो उन्होंने भी अपना बल्कि कॉशन रखा, ये बात सोचकर कि इसमें स्टे नहीं लगाना ठीक है, हालांकि गलत है वो, लेकिन वो ठीक है सिचुएशन को देखते हुए। अब समझ आ गया आपका। हुँ? तो इन्होंने इसमें स्टे लगाया नहीं, ठीक है। The inference was, inference का मतलब कंक्लूजन, जो निर्णय था आपने निकाला, कंक्लूजन, निष्कर्ष, उसको कहते हैं आपका इन्फ्रेंस, ठीक है ना आपका। क्या निकाला आपने? Such an option would be warranted only if the suspension of relevant rules was extended beyond June. बल्कि स्टे तब लगाता आपका सुप्रीम कोर्ट जब इसके रूल्स को जून के बाद में भी, ठीक है ना आपका, वो करते इसको सस्पेंड कर देते, ये तो हुआ नहीं, तो इसलिए उन्होंने आपका इसको स्टे नहीं किया, ठीक है। इन्फ्रेंस का मतलब कंक्लूजन एंड वारंटेड मीन्स उचित होना, ये भी आपको वर्ड में सिखाना पड़ेगा, बहुत सारी इसमें चीज़ें सीखनी पड़ेंगी आपको।
वारंटेड का अर्थ होता है उचित होना, ठीक है ना आपका, to be logical, to be appropriate, इसका मीनिंग होता है ये, ठीक है ना। If I say this action against him, प्रयोग करो इसको, अगेंस्ट हिम वाज वारंटेड, तो इसके इसका अर्थ हो गया यहाँ पर वारंट का अर्थ नेसेसरी हो जाता है, ध्यान रखना आपका, क्योंकि जो लॉजिकल है तो नेसेसरी है, इसका मीनिंग नेसेसरी भी हो जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो उसके खिलाफ ये एक्शन आवश्यक था, it was warranted. अगर कोई चीज़ अगर आपने अनवारंटेड थी तो उसकी आवश्यकता नहीं थी, ठीक है ना। If I say his arrest was unwarranted, तो उसके अरेस्ट करने की जरूरत नहीं थी। ये सब शब्द आने चाहिए आपको, ठीक है ना। तो ये जो ऑप्शन है, ठीक है, इसको स्टे करने का, ये तब उचित होता कि अगर suspension of relevant rules was extended beyond June, जून से आगे भी उसको सस्पेंड कर देते तो ठीक है। और इसमें किसी ने पिटिशनर का तो है जिसने इसमें बिल भरी होगी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, तो पिटिशनर के कंसर्न्स क्या हुआ कि उसको भी, उसकी भी जो आपकी चिंताएं थी ना आपका, वो समाप्त हो गई। वो क्या सोच रहा था कि शायद हमेशा के लिए ये सस्पेंड हो गई हैं, तो अब क्या होगा, तो बड़ी मुश्किल से हमारे यहाँ जो सेक्स का रेशियो था ठीक हुआ था वो वापस बिगड़ जाएगा। लेकिन उसकी भी जो आपके कंसर्न्स थे, पिटिशनर्स कंसर्न्स में उनकी चिंताएं थी, दे वर अलेड। अलेड अले का अर्थ होता है शांत हो गई। भाई बात समझ आई नहीं आई? अले का अर्थ होता है बच्चों टू पैसिफाई, शांत करना, टू एसुएज, ठीक है ना आपका, टू प्लेकेट, ये सब सिनोनिम है इसके, आप शांत करना, ठीक है ना आपका, टू मिटिगेट, बड़े सुंदर वर्ड्स हैं ये, टू एलिविएट, ठीक है। जो पिटिशनर था जिसने ये पिटिशन फाइल की थी, उसकी जो चिंताएं थी ना आपका, उसमें ज़्यादातर चिंताएं वो भी शांत हो गई। उसकी क्या चिंता थी कि अगर ये पूरी तरह से समाप्त हो गया तो फिर सेक्स के आधार पर लोग एबॉर्शन कराते रहेंगे और सेक्स का रेशो जो हमारे देश में अभी थोड़ा बहुत ठीक हुआ है वो वापस बिगड़ जाएगा। तो उसको भी लगा ये तो ठीक है यार, कोई बात नहीं, अभी कोरोना के चक्कर में हो गया है, बाद में ठीक हो जाएगा। That the April four notification loosening the rules, April four notification में रूल्स को लूजन यानी ढीला किया गया, ठीक है। और ऑस्टेंसिबली का अर्थ होता है क्लियरली, ठीक है, apparently, ostensibly to cope with the pandemic, और इसका मेन कारण था कि ताकि हम पेंडेमिक से मुकाबला कर सकें। तो दो वर्ड और करा दूं आपको, ऑस्टेंसिबली का अर्थ होता है अपेरेंटली, ठीक है आप, एविडेंटली, क्लियरली, ये इसके मीनिंग होते हैं, ठीक है। और कोप विद का आपको मैंने केवल क्लास में करा रखा है, कोप विद का अर्थ होता है टू फेस, to face something. अब समझ आ गया आपको? तो जो पिटिशनर की जो चिंताएं थी वो भी शांत हो गई। His concerns have thus largely been allayed, mitigated, elevated, ठीक है, assuaged, ठीक है। और क्या कि जो अप्रैल चार का नोटिफिकेशन है उसमें जो रूल्स के अंदर ढिलाई की गई है ये केवल पेंडेमिक का सामना करने के लिए किया गया है, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखना आप, वो डाइल्यूट the law. इसलिए अब ये ये जो नोटिफिकेशन है ये लॉ को डाइल्यूट नहीं करेगा, केवल रूल को, रूल और लॉ इन दोनों में आपको अंतर आना चाहिए बच्चों। <clears throat> एक लॉ होता है, ठीक है, कानून, उसके नीचे कई रूल्स बनते हैं, रूल्स की मदद से कानून का जो कानून बना हुआ लॉ है उसका इम्प्लीमेंटेशन होता है, ध्यान रखना। तो लॉ को डाइल्यूट नहीं किया गया, बल्कि वो जो रूल्स थे उनको थोड़ा सा लूजन किया गया, ढील दी गई कि यार ये पेंडेमिक के मामले में ये जितने भी आपके रेडियोलॉजिस्ट हैं, क्या कहते हैं, एक्सरे निकालने वाले हैं, अल्ट्रासाउंड करने वाले हैं, ये अगर यहाँ पर प्रेगनेंसी के दौरान करते रहेंगे तो फिर बीमारों की कौन करेगा? तो कुछ दिनों के लिए रोक दिया गया। तो उसको भी कंफर्म हो गया कि ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। कोप समझ गया आपका? कोई लड़का बड़ी हिम्मत से एक एडवर्स सिचुएशन को कोप कर रहा है तो मैं उसकी तारीफ ऐसे कहूँगा, चलो आपका he is चलो एडमिरेबली, प्रशंसनीय ढंग से coping with an adverse situation, ठीक है। आप समझ आ गया? सबके सेंटेंस बनाओ। एडवर्स सिचुएशन का तो विपरीत परिस्थिति का वो बहुत ही प्रशंसनीय ढंग से सामना कर रहा है। ऑस्टेंसिबली का तो क्लियरली, हालांकि वर्ड नेगेटिव है, इसके बाद में कभी और बताऊंगा, बहुत सारे इसके वो हैं, ऑस्टेंटिशियस है, ऑस्टेंटेशन है, वो सीखने पड़ेंगे आपको। तो अभी मैं नहीं सिखा पाऊंगा आपको। तो ये मैं आपको इतना पचा हुआ है, ये काफ़ी बड़ा है वैसे ही, और बहुत शानदार है, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने का मौका मिलेगा। तो यहाँ तक तो बच्चों मेरे ख्याल से आपको समझ आ गया होगा यार। और सस्पेंशन ऑफ रूल्स को मैं आपको कल सुबह कराऊंगा, ठीक है, ठीक है। The apex court similarly, apex court कौन है आपका? Supreme court. तो it similarly erred on the side of caution in June, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ? तो उन्होंने गलती तो की, लेकिन ये गलती एक सावधानी के साथ की गई थी उस सिचुएशन से निपटने के लिए। आप समझ आ गया आपका? आपने भी गलती की, पंद्रह आदमी का खाना क्यों बनाया आपने, वो तो वेस्टेज है, लेकिन आगे तो क्या करेंगे फिर आपका ऐसे। इसलिए कहते हैं आपका कि I erred on the side of caution. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट इसका हेडलाइन थी आपका, ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, मैंने इसको छोड़ा था, वहीं से वापस शुरू करेंगे, लेकिन थोड़ा सा <clears throat> एक बार फिर उन शब्दों को अपन रिविजिट करते हैं। ये भी आपको आना चाहिए बोलना, रिविजिट करना। तो रिविजिट का अर्थ होता है किसी जगह पे जाना नहीं होता है, अपने थॉट्स को, अपने एक्शंस के बारे में दोबारा सोचना भी होता है, रिविजिट। तो let us revisit, कैसे बोलूँगा मैं इसको? ऐसे बोलूँगा, let us revisit, sorry The words which we learned earlier. एक बार उसको रिविजिट करते हैं <clears throat> क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड थे। इसमें एक तो अपेक्स था, अपेक्स का अर्थ ही होता है चोटी। अपेक्स कोर्ट का अर्थ होता है जो नंबर वन कोर्ट है, सबसे बड़ा कोर्ट हमारा है, दूसरे शब्दों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, ठीक है ना। तो उसको अपेक्स कोर्ट कहते हैं, अपेक्स बॉडी, ठीक है ना। <clears throat> कोई ऐसा निकाय, कोई ऐसी संस्था जो किसी संस्थाओं के शिखर पर हो, सर्वोच्च जगह पे हो, उसको अपेक्स कहते हैं, है ना। ये वर्ड भी कई बार एग्जाम में आता है। अपेक्स का सिनोनिम आपका जेनिथ होता है, एक्मे होता है। अपेक्स का मतलब आपका जेनिथ होता है। इसलिए मैंने कहा जितनी बार देखोगे ना उतनी बार नए शब्द मुझे याद आएंगे बताने के लिए। एक्मे होगा, highest point, that is called zenith. He is at the apex of this organization. इसे बोलना आना चाहिए आपको। तो इसका अर्थ हो जाएगा बच्चों कि ये आदमी इस संस्था के शीर्ष पर है, शीर्ष पर है, यानी सबसे इस उससे ज़्यादा ऊंचा पद किसी का नहीं है। जेनिथ, एक्मे, इनका एंटोनिम हो जाता है नादिर। देखो हमारा ये पढ़ने का मकसद एक ही है एक्चुअली, ये वोकैब का सीखने का। मैं तो सोच रहा हूँ कि वोकैब आपको इसी रूप में कराऊँ, ठीक है ना, क्योंकि ये संदर्भ में होता है, टीचर को पढ़ाने में भी आनंद भी आता है। कोरे आपके शब्दों को सीखोगे, उसके सेंटेंस नहीं बनाओगे तो कोई मतलब नहीं उसका, ठीक है। एक आई ए एस ऑफिसर जब किसी मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी बन जाता है तो वो उसका हाईएस्ट पॉइंट है। तो आप क्या कहोगे, he has reached the zenith of his career as an I A S officer. कैसे कहोगे? He has reached the zenith of his career, ठीक है, एज एन I A S officer. इसका मतलब वो किसी मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी बन गया है। Secretary of home, secretary of foreign affairs, secretary of finance, जिसको फाइनेंस सेक्रेटरी भी कहते हैं, कम्युनिकेशन सेक्रेटरी कहते हैं। तो आई ए एस ऑफिसर का वो हाईएस्ट पॉइंट है। और नादिर का अर्थ होता है सबसे नीचे का स्थान, the lowest point. एक एक्टर था, उसकी पॉपुलैरिटी धीरे धीरे घट रही थी, लेकिन अब तो उसकी इतनी घट गई है कि कोई भी फिल्म मेकर उसको काम नहीं देता है। तो ये क्या कहूँगा आपको कि he has hit, hit का प्रयोग करो, he has hit the nadir of his career.
अब आपको जब तक आप बच्चों इन शब्दों को डिक्शनरी अपने सेंटेंस में इस्तेमाल नहीं करोगे, खाली ये याद कर लेना कि नादिर का अर्थ लोवेस्ट पॉइंट, तो उसको यूज कैसे करोगे? यूज करना आना चाहिए। उसमें हिट वर्ड का इस्तेमाल करें, एट का इस्तेमाल करें, ठीक है। आपका कोई सिंगर है, she is at the nadir office of her career, ठीक है ना आपका, एज अ सिंगर, ऐसे बोलना पड़ेगा हमको। ये बोलेंगे नहीं तो हमको याद कैसे होगा आपको। तो एक तो हमने अपेक्स किया था, दूसरा हमने अर किया था, ठीक है ना आपको। मैंने आपको समझाया था कि अर का अर्थ गलती करना होता है, टू मेक अ मिस्टेक, ठीक है। और एक चीज मैंने आपको बताई थी, do a mistake कभी नहीं होता है। अपन हिंदी के हिसाब से कह देते हैं he has done a mistake. Do mistake collocate नहीं होते हैं, इसलिए कभी नहीं कहना do a mistake, ठीक है ना। ये बिल्कुल गलत माना जाता है English में। Mistake is not done, mistake is made. He has made a blunder, he has made a mistake, ठीक है। ब्लंडर का अर्थ ही होता है बिग मिस्टेक, तो ब्लंडर के आगे बिग लगाने की आवश्यकता नहीं है। फिर अर्थ से आपका नाउन बनता है एरर, यानी mistake, a mistake. Your calculation is full of errors, बहुत सारी गलतियां हैं। इसी वर्ड का फैमिली का वर्ड बनता है इरेटिक, इसका अर्थ होता है इरेगुलर, ठीक है। अगर आपके एरिया में बिजली लगातार नहीं आती है या आप मेरी क्लास में इरेटिक हो, तो आप कभी क्लास अटेंड करते हो और कभी नहीं करते हो, तो मैं क्या कहूँगा, he is erratic in my class, he is not regular. तो कभी आता है कभी नहीं आता है। आप the electric supply in my area is erratic. अभी ब्रॉडबैंड नहीं है, broadband service is very erratic in my area. ये बैकवर्ड इलाका कहलाता है जोधपुर का, और जोधपुर अपने आप में भी ऐसे ही, क्या करेंगे आप देखो यहाँ वो नेट ही नहीं। तो मैं क्या कहूँगा, the broadband service in this area is very erratic. तो, तो काम करना पढ़ाना कितना मुश्किल हो जाता है, नेट है ही नहीं। तो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जब आपका ये नेट आएगा तो इसको मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। इस समय आ गया इरेटिक आप, इसी का एडजेक्टिव बनता है इरेटिक एडजेक्टिव बच्चों, ध्यान आप, ठीक है, बनता है इरोनियस यानी रॉन्ग।
You gave me an erroneous answer, your calculation is erroneous, गलत है, उसमें गलतियां हैं, full of error. Erroneous means full of error या कंटेनिंग एरर। फुल तो नहीं कहना, पता नहीं फुल है या नहीं है, फुल का तो मतलब हो जाएगा बहुत सारी, कंटेनिंग एरर। ये सब सीखने पड़ेंगे आपको, बोलना पड़ेगा आपको, ठीक है। Your calculation is erroneous, आपकी जो कैलकुलेशन है उसमें <clears throat> गलती है, सही नहीं है वो कैलकुलेशन, ठीक है। जिसका एडवर्ब बड़ा काम का एरो एरोनियसली, यानी गलती से, बाय मिस्टेक। कितने शब्दों को सीख सकते हैं अपन। If I say he erroneously, ठीक है ना, send this letter to me, उसने गलती से चिट्ठी मुझे भेज दी, ये इसका इरोनियसली का प्रयोग हो गया, ठीक है ना। He erroneously send this letter to me. समझ आया बच्चों आपको? ये सब इसी फैमिली के वर्ड हैं आपका, इसी फैमिली का वर्ड है आपका एबरेशन। ये थोड़ा आपको समझना पड़ेगा। इससे पहले मैं आपको थोड़ा ये समझा देता हूँ, एबरेंट बिहेवियर, एबरेशन नाउन है, एबरेंट आपका एडजेक्टिव है, तो इसे इसे समझना आसान हो जाएगा। किसी आदमी का अगर मुझे आप बताओ, अगर आपको ये इसके बीच में अर वर्ड है, देखो आपका अर वर्ड है है ना आपका, तो थोड़ा अंदाजा लग गया होगा ये जो बिहेवियर है ये सही है गलत है, तो गलत है, ये इसका मीनिंग है, wrong behaviour, behaviour which is not acceptable, ये हो गया। <clears throat> तो ध्यान से करेंगे तो कई शब्दों के आप आपको आ जाएंगे आप, ठीक है ना। बस फर्क पड़, आपको एबरेंट आ गया तो एबरेशन भी आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसा काम which is not acceptable, which is abnormal, something which is not acceptable और या एबनॉर्मल, और एबनॉर्मेलिटी इसका सिनोनिम हो सकता है, असामान्यता, नाउन है ना बच्चों ये। अब इसका एक कोलोकेशन बना देता हूँ, ठीक है ना आपका, उससे आपको समझ आ जाएगा। एबरेशन का संबंध है तो गलती से है या ना है, तो उसको डिविएशन भी कह सकते हो। Now deviate word का अर्थ होता है रास्ते से भटकना, टू गो एस्ट्रे, समझा ना आपको।
<clears throat> इसका मीनिंग लिटरल और फिगरेटिव दोनों हो सकता है। If I say I deviated from the right path, मैं सही रास्ते से भटक गया physically, literal literal literally I deviated from the right path and lost way to your village, और तेरा गांव का रास्ता मैं खो दिया मैंने, और मुझसे पूछ पाछ के फिर आया। अब ये लिटरल मीनिंग है। अगर किसी आदमी को कह रहा हूं मैं आपको कि you are deviating from the right path, अब इसका मीनिंग फिगरेटिव हो गया, ठीक है। इसका तो हो गया कि आप सही रास्ते से भटक रहे हो, यानी गलत दिशा में जा रहे हो, फिगरेटिव सेंस में, यानी आप गलत काम कर रहे हो। और इसका फिर डिविएट का एडजेक्टिव बनता है डिविएंट सन, इसके आगे हिज लगा दो। इसका अर्थ क्या हुआ कि उसका बेटा जो गलत रास्ते पे जा रहा है। If I say he has failed to control his deviant son, तो बच्चों English में शब्दों के अर्थ जानने से भी काम नहीं चलता है, ठीक है ना, उनको आपको सेंटेंस में भी इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। He has failed to control his deviant son, तो अपने वो गलत रास्ते पे जाते हुए बेटे को कंट्रोल करने में समर्थ नहीं रहा। अब मैं एबरेशन का आपको एक कोलोकेशन देता हूँ, in a moment of aberration, बड़ा शानदार कोलोकेशन है। <clears throat> कभी कभी ऐसा होता है हमारे जीवन में, यूँ तो हम सही काम करते हैं, लेकिन कभी कभी कुछ क्षणों के लिए अपन सही रास्ते से भटक जाते हैं। तो सही रास्ते से भटकाव, सही रास्ते से भटकाव, हिंदी का शब्द बड़ा शानदार है, भटकाव। जीवन में भटकाव आते हैं, अच्छा अच्छा आदमी भी कभी गलत काम कर देता है। तो वो जो क्षण कहलाता है वो क्षण कहलाया गया in a moment of aberration. एक आदमी है जो अपने अंकल को, अपने चाचा जी को बहुत रिस्पेक्ट करता है, है ना, लेकिन कभी कभी ऐसा एक क्षण आया उसके जीवन में कि उनको उसने उनको गाली दे दी। तो मैं क्या कहूँगा, he abused his uncle. अगर वो पहले से देता था तो ये तो नॉर्मल है, इसे मैंने ऊपर लिखा है एबनॉर्मेलिटी, असामान्यता। मैंने इसलिए आपको भूमिका बनाई कि वो अपने अपने अंकल को बहुत रिस्पेक्ट करता था, है ना, लेकिन he abused his uncle in a moment of aberration. अब देखो कितना आसान हो गया आपका, देखो आप इस्तेमाल करना। उस क्षणिक भटकाव में क्या भटकाव था कि आप थोड़ा सा गलत चले गए और उसी दौरान आपने अपने अंकल को गाली दे दी। एक आदमी था जो अपनी बीवी को बहुत प्यार करता था, ठीक है, but he slapped her in a moment of aberration. आप अब ये जो कोलोकेशन बना देते हैं तो ये काम कितना आसान हो जाता है। एक लड़का चोर नहीं है, चोर नहीं हो, लेकिन उसने एक पेन चुरा लिया, अच्छा लगा जेब में डाल दिया, कोई देख नहीं रहा तो उसने जेब में डाल दिया। तो क्या कहूँगा, he stole a pen in a moment of aberration.
बच्चों समझ में आया आपको कि नहीं आया? ये जो अपन इसका वो करते हैं उसके दो तीन पर्पस हैं। वैसे एक पर्पस तो ये भी है, लेकिन ये तो ज़्यादा काम आने वाला, लेकिन ये जो है आपके उसमें काम आ जाएगा। <clears throat> एक छोटा सा पैराग्राफ डाल सकते हो अगर आपके कभी कोविड के ऊपर ऐसे आए तो, ठीक है ना, या आपके ऐसे आ जाए उसके ऊपर, ठीक है, कि भारत का जो वार्प्ड सेक्स रेशो है उसके ऊपर आ जाए तो आप write an essay on the warp, ये बोलना भी तो आना चाहिए। अब देखो मेरी जो कल्पना है कहाँ कहाँ जा रही है, कोई मतलब ही नहीं है वार्प पढ़ाने का, कोई संदर्भ नहीं है। वार्प्ड सेक्स रेशो का अर्थ होता है बच्चों कि हमारे यहाँ, और कभी कभी आप भी थोड़ा विचार किया करो, मैं तो करता हूँ कई बार, <clears throat> कि जो ईश्वर के काम होते हैं वो बिल्कुल सही होते हैं। <clears throat> इंसान के पास में पावर नहीं है ये कि वो मतलब बच्चे संतान इस तरह से पैदा करें कि पूरी दुनिया में सेक्स का जो रेशो है आदमी औरतों का वो लगभग बराबर रहे। अपन करते हैं ऐसे तो ये कौन करता है? ये मेरे ख्याल से कोई सुप्रीम पावर है वो कंट्रोल करती है, हम थोड़ी करते हैं इसको। हम तो उल्टा इसको बिगाड़ते हैं। मुझे पता नहीं, मैं जो कह रहा हूँ <clears throat> आपके समझ में आई या नहीं आई मुझे पता नहीं है, <clears throat> थोड़ी फिलोसॉफिकल बात है ये। चलो मैं फिर ये कहीं भटक जाऊँगा तो मैं तो इसमें घंटों बात कर सकता हूँ। तो अभी हमारा जो सेक्स रेशो है, यानी लड़के और लड़कियों का, आदमी और औरतों का जो रेशो है, अनुपात है, वाप्ट का अर्थ होता है बिगड़ा हुआ, बिगड़ा हुआ है। <clears throat> और ये जो बिगड़ा हुआ सेक्स रेशो है इसका मेन कारण था सेक्स डिटर्मिनेशन टेस्ट, और इसके ऊपर सरकार ने बहुत लेट आपका एक्शन लिया, पहले पता नहीं लगा, शायद पता नहीं आपने कभी पढ़ा कि नहीं पढ़ा। <clears throat> अभी तो हमारा ठीक हो गया है। हरियाणा में तो गजब था आपका, हरियाणा में एक बार आठ सौ बाईस थे, हजार लड़कों के पीछे आठ सौ बाईस लड़कियां हुआ करती थी। अब थोड़ा सुधरा, शायद मेरे ख्याल आठ सौ सत्तर पिचहत्तर तक पहुंच गया है। जहाँ लोग अनपढ़ हैं, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, ऐसा होता है। केरला जो बहुत ही पढ़ा लिखा प्रदेश है, वहाँ जो पिछली बार मैंने रिपोर्ट पढ़ी थी वहाँ हज़ार लड़कों के पीछे एक हज़ार पिचहत्तर लड़कियाँ हैं, तो वहाँ एक्स्ट्रा हैं। तो बेचारे ये जो हरियाणा वाले जो हैं वहाँ से शादी करने के लिए केरला पहुँच गए। अब वहीं जाएंगे जहाँ आपका भाई ज़्यादा मिलेगा। जहाँ अगर वो यहाँ राजस्थान में आएंगे हरियाणा वाले तो कहेंगे भाई तू यहाँ क्यों आया है, हमारा तो मुश्किल से काम चलता है, आप तो आगे चलो। तो फिर वहाँ पहुँच गए वो। तो इसके ऊपर कभी ऐसे आए तो आप ये लिख सकते हो, ध्यान रखना आप, ठीक है। और फिर सरकार जागी, <clears throat> देखा कि ये तो यार इस शख्स का रेशो बिल्कुल ही बिगड़ गया है, डामाडोल हो गया है। जब पता लगा कि बहुत सारे लोग जो हैं ये टेस्ट कराते हैं जिसका नाम है सेक्स डिटर्मिनेशन टेस्ट, ठीक है ना।
और कितनी गंदी बात है, जब पता लगता है कि लड़की है तो उसको प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर देते। कल था ना आपका अबॉर्शन का, फिर कानून बने, नियम बने, फिर उसकी धज्जियाँ उड़ी, फिर और सख्ती की सरकार ने। अब तो बहुत ही ज़बरदस्त सख्ती है, सीधी जेल है। डॉक्टर और जो पूछेगा आपका, पूछना भी अगर है, क्योंकि अल्ट्रासाउंड तो करना पड़ता है। जब कोई लेडी आपकी माँ बनने को होती है <clears throat> तो उसका जो भ्रूण एम्ब्रॉय है, क्या ना आपका फीटस है, वो सही ग्रो कर रहा है कि नहीं कर रहा। और एम्ब्रॉय फीटस करना उसको, है ना, एम्ब्रॉय तो शुरू में होता है, फीटस फीटस सही तरह से ग्रो ग्रो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये देखने का अल्ट्रासाउंड करना पड़ता है। महीना तो एग्जैक्टली मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन चौथे पाँचवें महीने तो पता लग जाता है ये लड़का है या लड़की, दिखता है साहब। अब डॉक्टर नहीं बता सकते उसको, लेडी को, कि ये लड़का है या लड़की। बिल्कुल भयंकर सख्त है, आपका लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा, हॉस्पिटल आपका बंद हो जाएगा, अल्ट्रासोनोग्राफी का सेंटर आपका बंद हो जाएगा। फीटस का समझ गया बच्चों, भ्रूण जो अभी बड़ा हो चुका है, ठीक है, और शुरू में वो कहलाता है एम्ब्रोयो। अब मैं कहाँ कहाँ आपको ये कहाँ से कहाँ पहुँच गया। जब उसका एग का फर्टिलाइजेशन होता है तो वो एम्ब्रॉय बनता है, फिर उसमें डिवीजन शुरू होता है तो जायगोट कहलाता है। एम्ब्रॉय से इसलिए एक आपका एडजेक्टिव बनता है, मुझे बहुत सब बहुत पसंद है, एम्ब्रोयनिक स्टेज। अच्छा मुझे बताओ बच्चों, अगर ये मैंने लिखा है ना तो आपको मुझे comment में सेक्शन में बताना कि जब आपने एम्ब्रॉय बताया कि एम्ब्रॉय का मतलब भ्रूण होता है जो माँ के गर्भ में पल रहा होता है, ठीक है ना, एक थैली के अंदर, और थैली के अंदर चारों तरफ लिक्विड होता है और that is called placenta, ठीक है, और माँ की नाभि से वो जुड़ा रहता है। वहीं से भगवान की कुदरत देखो, आपका सारा खाना पीना है वो डूबता नहीं है। <clears throat> देखो उस लिक्विड के अंदर तैरता रहता है वो। कितनी गजब की काम है भगवान के, जो भगवान ने बनाए हैं, हमने थोड़ी बनाए हैं। तो तो बहुत बाद में हम समझ पाया कि ये क्या चीज़ है। तो जो लोग भगवान से विमुख हो जाते हैं उनके जीवन में बहुत दुख आते हैं। अच्छा मुझे बताओ बच्चों, एम्ब्रियोनिक स्टेज आपको पता लग जाएगा इसका स्टेज का मतलब क्या अवस्था, ठीक है ना आपका। अगर मैं एक सेंटेंस देता हूँ तो बहुत आसान हो जाएगा। अगर मैं ये लिख रहा हूँ कि this industry is at the embryonic embryonic stage, मुझे comment सेक्शन में कमेंट करके बताना कि हमको इसका मीनिंग आ गया था। इसका अर्थ क्या हुआ, शुरुआती स्टेज में है ये इंडस्ट्री, अभी डेवलप नहीं हुई है। एक शब्द से दूसरा शब्द आप किस तरह से सीखते हैं, वोकैब का ये तो काम होता है। This industry is at the embryonic stage. Are getting point? <clears throat> मेरा कोई इरादा नहीं था आपको एम्ब्रियोनिक पढ़ाना, लेकिन एम्ब्रियो कराया तो मेरे दिमाग में सेट है, आपके भी ऐसे सेट होना चाहिए। मैंने कहा एम्ब्रियो पढ़ाया तो एम्ब्रियोनिक मुझे याद हो जाना चाहिए। और देखो एग्जैक्टली वही लिखा हुआ है, बस उसमें आर्टिकल उन्होंने अलग लगाया, तो कोई बात नहीं, आप एन भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखो आप क्या लिखा हुआ है, ये डिक्शनरी एंट्री है। एक तो इसका मीनिंग हो गया रिलेटिंग टू एन एम्ब्रियो, दूसरा लिखा हुआ ये एडजेक्टिव है और नाउन से पहले लगाना है, फॉर्मल है, और मीनिंग है स्टार्टिंग टू डेवलप, यानी ये भी डेवलप हुआ ही नहीं है। The project is still at an embryonic embryonic stage. अब मुझे बताओ बच्चों, आपको याद हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? comment सेक्शन में ये comment किया करो, thank you very much for uploading this video, लिखने की जरूरत नहीं है। जो जो पॉइंट मैं कहीं बोलता हूँ तो उससे मुझे ये एहसास होगा कि बच्चे में, तभी तो मैं ये बंद करता था बीच में, फिर मेरा दिमाग खराब हो जाता है। अरे बच्चे पढ़ते नहीं है, इसकी comment नहीं देते हैं पूरा, आपका देखते नहीं है तो सुने कहाँ से आपका। तो टाइम खर्च करो बच्चों, ये कोई इंटरटेनमेंट नहीं है कि आपने दो मिनट वीडियो देखा और उसके बाद में उसको छोड़ दिया आप, फिर क्या सीखोगे आप, मुझे बताओ आप। क्या पता किस स्टेज पे टीचर ने कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दी हो। हालांकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, आपको बता रहा हूँ आप, ठीक है। comment सेक्शन में ऐसे मुझे चीज़ें बताना कि सर मेरे को एम्ब्रियोनिक स्टेज याद हो गया है, आपको कह सकता हूँ आप ये जो काम चल रहा है अभी ये शुरुआती दौर में है, शुरुआती अवस्था में है, शुरुआती स्टेज में है, ठीक है ना, आपका नेसेंट स्टेज में है। कई शब्द हैं इसके, my God, क्या क्या पढ़ाऊँ तुम लोगों को, और देखना है नहीं। एक तो वैसे ही बहुत कम देखते हैं, जो देखते हैं वो इसको फिर पूरा नहीं देखते हैं। ये सेम मीनिंग है इसका नेसेंट स्टेज, और ये बीस बार एग्जाम आया हुआ है। काश मेरे पास में ऐसा कोई सॉफ्टवेयर होता जिसमें आपको बता पाता कि ये वर्ड जो है सारे एग्जाम्स में, हिंदुस्तान में जितने एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो बैंक के हों, एस एस सी के हों, C D S के हों, आई ए एस के हों, इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज के हों, Indian geological service of India के हों, समझ आया आपका, चाहे वो आपके एस एस सी का जूनियर इंजीनियर का एग्जाम हो जिसमें पचास नंबर का पेपर आता है, ठीक है ना, वो NDA का हो, वो आपका एफ कैट का हो, वो सारे मैट का हो, वो कैट का हो, पता नहीं नारसी मुंजी का आपका एग्ज़ाम है, आपके दुनिया भर के आपके एग्ज़ाम्स होते हैं दुनिया भर के, और इंटरनेशनल तो होते ही हैं। जी मैट है, जी आर ई है, सेट है, टॉफल है, आइल्स है। क्लासेस में होता मैं आपको बता पाता कि वर्ड इतनी बार एग्जाम आया हुआ है। हम्म मेरे पास तो साधन है नहीं, क्या पता कहीं हो, ढूंढो नेट में कि क्या पता लग सकता है कि नेसेंट वर्ड कितनी बार आया है, इसका सिनोनिम है इनकोइट, कहाँ से कहाँ पहुँच गए। चलो ऐसे करने से तो ये ख़त्म ही नहीं होगा।
ये सब इंपॉर्टेंट वर्ड है, मतलब this is pure gold. अब ये समझने वाले की बात है, मैं समझाता रहा हूँ आप लोगों को, कैसे समझाऊँ आपको? जो मेरे पास में जो सामर्थ्य है उसके हिसाब से, यूँ तो मैं तो भैया बहुत ही छोटा हूँ यार, बहुत छोटा हूँ मैं, मेरी क्या औकात है, जैसे मेरी औकात होती है उसके हिसाब से मेरे पास में व्यूज़ आते हैं, आते हैं ना, वही मेरी औकात है। लेकिन मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ, ये फैक्ट है। इनकोइट का देखो, ये तो उच्चारण हो गया इनकोइट का, अच्छा शब्द है ये। जो अच्छे शब्द होते हैं साहित्यिक भाषा में उनका उसके आगे लिखा रहता है लिटरेरी वर्ड है, ओनली रिसेंटली और पार्टली फॉर्म। अभी अर्थ समझना आपने, जो अभी भी बना हो या आधा अधूरा बना हो, पूरा नहीं, not completely develop और क्लियर। सुनिए आ गया। She had a child's inchoate awareness of language. Inchoate awareness of language, language के प्रति अवेयरनेस तो थी लेकिन वो पूरी नहीं थी, वो शुरुआती थी। ये कितने सुंदर वर्ड्स हैं बच्चों ये आपका। देखो मैं भी तो आपके जैसा ही था ना, वो तो ठीक है, अभी मैं उम्र में तुमसे बहुत बड़ा हो गया हूँ। हाँ, पच्चीस साल तो नौकरी की है फौज में, एज एन मिक्स, उसमें अफसर भी था, दूसरे पदों पे भी था, बात कह रहा हूँ। लेकिन ये language के प्रति ये जो है ना आपके इसमें लिखा ना इनकोइट, ये वाकई मेरे पास में मेरे पास में भी थी, मेरे को बहुत शौक था। बिना शौक के आप पूरा नहीं कर सकते, इसलिए जो एग्ज़ाम दिया उसमें तो कभी english में तो पढ़ा ही नहीं हमने कभी। आप ऐसे बच्चों ने मेरे किया, वो मुझे कहते थे english कोई पढ़नी चाहिए कि english वैसे जानी चाहिए आपको, english क्या पढ़नी है, जब मैं एग्ज़ाम दो, जब कहो तब एग्ज़ाम दे दो। अब हमारे यहाँ क्या कितनी मुसीबत है कि english को हमको बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ता है। मेरे बच्चों के बिना पढ़े पचास में से अड़तालीस उन पचास नंबर आते थे। वो कि इसमें पढ़ना क्या है, इसमें क्या पढ़ने की चीज़ है, कि वो लोग बहुत किताबें पढ़ते थे। अब देखो सेम मीनिंग है नहीं बच्चों, क्या लिखा हुआ है, only recently form and और स्टार्टेड, ये क्या लिखा, ओनली रिसेंटली और पार्टली फॉर्म, थोड़ा सा फर्क है। But likely to grow larger quickly, लेकिन जो बहुत जल्दी से बड़ा होने वाला है। एंड नेसेंट पॉलिटिकल पार्टी, अब सुनिए, ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जिसने अभी भी जन्म लिया हो लेकिन ऐसा लगता है कि ये बड़ी हो जाएगी। आ नेसेंट प्रॉब्लम, ऐसी प्रॉब्लम जो हाल ही में पैदा हुई है, अभी बड़ी नहीं हुई है लेकिन ये बड़ी हो सकती है।
पता नहीं मैं तुमको लोगों को ये समझा पा रहा हूँ नहीं समझा पा रहा हूँ। मेरे को ये तुमने कमेंट सेक्शन में ये बोला करो कि सर हमको आपने ये जो वर्ड पढ़ाए पढ़ाए हमको ये समझ में आ गए हमको, अब मैं नेसेंट वर्ड का इस्तेमाल कर सकता हूँ। That's right, this problem is at our nascent stage but it can snowball into a catastrophe. जिस दिन ये सेंटेंस आप बनाना शुरू कर दोगे उस दिन मुझे मोक्ष प्राप्त हो जाएगा। क्या बोला मैं, समझ आया आपको? और इसका मीनिंग समझ आ गया, this problem. और इसलिए पूरा वीडियो देखा करो, ये तुम ये मत सोचा करो कि मैं ये व्यूज के लिए कर रहा हूँ। व्यूज के लिए करना होता तो मैं कभी नहीं करता। व्यूज तो मेरे कितने आते हैं, अस्सी नब्बे, उससे मेरा क्या होगा। अरे तुम्हारे भले के लिए बच्चों, जितनी जल्दी सीख सको उतना सीख लो। दिमाग होता है अरे सर ये रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट करें व्यूज़ के लिए। अरे व्यूज़ से टीचर को थोड़ा एनकरेजमेंट मिलता है। और मैंने क्या करना है इसका, यूट्यूब से कमाने का कोई मेरा आइडिया नहीं है। तीन साल से करा नहीं, तीन साल तो नहीं हुए, कितने हो गए, एक ज़्यादा बता रखा है नाइनटीन, दो एक एक डेढ़ साल, तो पाँच छः डॉलर कमाए हैं और वो भी मिलते नहीं है। वो यूट्यूब तब देता है जो सौ डॉलर पूरे होते हैं। सौ डॉलर मेरे मरने के बाद बता बढ़ेंगे आप। तो इसलिए ये मत सोचा करो। लेकिन ये है कि टीचर को जब कोई लगे टीचर को मैं पढ़ा रहा हूँ, कोई देख ही नहीं रहा है, तो क्यों पढ़ाएगा मुझे बताना आप। तो मुझे कैसे पता लगा कितने देख रहे हैं, तो व्यू से पता लगता है कि इतने बच्चे देख रहे हैं, इतना उन्होंने टाइम स्पेंड किया है। मुझे पता है पूरा लेक्चर ही नहीं देखते हैं आप। भाई टाइम निकालना पड़ेगा, खूब टाइम है आपके पास में बच्चों आपका। This problem is at our nascent stage, but but के पहले आप कॉमा भी लगा सकते हो, but it can snowball into a catastrophe. Catastrophe करता बहुत बड़ा संकट। अब ये सेंटेंस आपको और कल एग्जाम में अगर ये डबल फिलअप में आ जाता है, ट्रिपल फिलअप में, काश मेरे को एक बार कोई पेपर बनाने को दे दे आप, मजा आ जाए आप। ये ट्रेडिशनल सेंटेंस होता है ना आपके, उबली करके ए में गलती, बी में, सी में, पी में, ये सब खत्म कर दूं मैं आपको। इस सेंटेंस को आपने समझना है। इसका अर्थ हो गया ये प्रॉब्लम अभी शुरुआती दौर में है, लेकिन ये एक बड़ी होके एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है। एक बार मैंने आपको, अब तो जब मेरे तुम वीडियो नहीं देखोगे तो कैसे पता लगे, मुझे याद रहता है मैंने स्नोबॉल एक बार पढ़ाया हुआ है, उदाहरण दिया था। आप बर्फ़ की एक बॉल बनाओ, जहाँ बर्फ़ गिरी हुई है ना आपका स्नो, ठीक है ना, तो उसके ऊपर उस बॉल को लुढ़काओ तो बॉल बड़ी हो जाती है। तो स्नोबॉल इंटू समथिंग का अर्थ होता है बड़ा होके कुछ बन जाना, ठीक है ना।
ये इसका मीनिंग हो गया। अब कितना सुंदर सेंटेंस देखो आप, आपको सेंटेंस से प्यार होना चाहिए, उसको बोलना सीखना है। और कितना सुंदर सेंटेंस है। और comment सेक्शन में सबने मुझे बताना है कि मेरे को नेसेंट, कैटास्ट्रॉफी और स्नोबॉल इनटू ये फ्रेज आ गए हैं, ध्यान रखना आपको। This was a small argument but it snowball into a fight. तो ये छोटा सा आर्ग्यूमेंट था, <clears throat> बहस थी, जो बड़ी हो गया आपका फाइट में तब्दील हो गई। चलो मैं कहाँ से कहाँ पहुँच गया, ये कहाँ चला गया, यहाँ तक था मैं आपका, ठीक है। तो इसमें हमने ये वर्ड किया था, फिर इसमें हमने इन्फ्रेंस किया था, ठीक है। एक बार मैंने इसलिए मैंने कहा कि let us revisit these words because these words are very very important, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। मैं नीचे ले आता हूँ इसको। क्या क्या सिस्टम, ये सब सोचना पड़ता है। ये देखो दो कॉलम का मैंने इसलिए आपके लिए बनाया है ताकि उसके सामने आपको मिल जाए ये। हाँ देखिए टीचर क्या क्या पापड़ बेलता है, कभी इस बात का आपको अंदाजा है या नहीं पता नहीं आपको। हाँ गरीब टीचर का के ऊपर तुम रहम भी नहीं करते, अरे बना रहा है ये, ठीक है ना, आपका बेवकूफ़ टीचर है ये, इतना मेहनत करके पढ़ा है तो देख ही लेते हैं, इस पर एहसान कर लेते हैं, देख लेते हैं इसको। मेरे पे एहसान करके आप अपने ऊपर एहसान करोगे, ठीक है बच्चों। तो इसमें हमने इन्फ्रेंस वर्ड किया था, इन्फ्रेंस, और इन्फ्रेंस का अर्थ होता है मीनिंग जो आपने ड्रॉ किया है, मीनिंग ड्रॉन, निकाला हुआ मीनिंग is called inference. इसके वर्ब इन्फर, इसका अर्थ होता है टू ड्रॉ मीनिंग। भैया ये जो आपका एडिटोरियल है इसका मकसद यही है कि आपको अच्छी तरह से एक एक वर्ड को सीखना मौका मिला। आज का ये एडिटोरियल गजब का है। कल मेरी तबीयत ठीक थी <clears throat> ठीक थी नहीं तो मैं पूरा कर नहीं पाया, इसलिए आज कर रहा हूँ। और जब भी नेट आएगा तो मैं इसको अपलोड कर दूंगा, ठीक है। अगर मुझे पूछना हो कि उसके कथन से आप क्या अर्थ निकालते हो, ड्रॉ का मतलब क्या होता है, खींच के निकालना, है ना। तो आपको कैसे कहूंगा, what do you infer, बोलोगे तभी तो आएगा, फ्रॉम his statement, उसके कथन से आप क्या अर्थ निकालते हो। तो सामने जवाब देगा my inference is, हो गया प्रयोग, that he is going to leave this party. कितने पापड़ कोई टीचर बेलता है बच्चों, मुझे कभी हंसी आती है।
हंसी आती है। लेकिन क्या है कि टीचर माँ बाप की तरह होता है, उसको अपना काम करते रहना है, बच्चों को समझ में आ रही तो नहीं आ रही तो बाद में आ जाएगी। लेकिन कभी ऐसा ऐसा ना हो कि आपके सब तम सब समझ में तब आया जब समय ही नहीं रहा। तो मैं यही चाहता हूँ कि आप समय पे समझ आएँ, चीज़ों को सीखें, ठीक है। अब ये आ गया कि नहीं आया आपका? इसका अर्थ क्या हुआ? What do you infer infer from his statement, उसके कथन से आप क्या अर्थ निकालते हो? तो उसने कहा मेरा ये अर्थ है कि वो इस पार्टी को छोड़ने वाला है। आगे समझे? फिर हमने ये सब करा करा चुका हूँ मैं आपको। फिर था आपका वारंट। देखो एक तो कोर्ट वारंट देता है आपको, वारंट का मतलब होता है permission, warrant of arrest, warrant of search. किसी घर में आपने तलाशी लेनी हो, ठीक है ना, सर्च करना हो, ये सर्च का भी ध्यान रखना। सर्च का मतलब होता है तलाश, ढूंढना नहीं होता सर्च का मतलब, ध्यान रखना। मैं जो बच्चों कह रहा हूँ ध्यान से सुनना मेरी बातों को। सर्च का मतलब होता है तलाशी लेना, टू फ्रिस्क, याद रखना इस बात को, ढूंढना नहीं होता है सर्च का। एक ने कहा तूने मेरा पेन लिया है, अरे मैंने कहा नहीं लिया यार, क्या है? तो मैंने कहा यार you can search me. तो you can search मी को अगर मैं आपको कौन ट्रांसलेट करके बोलो, ऐसे बोलो कि तू मेरे को ढूंढ ले, अरे भाई इसका अर्थ है तो मेरी तलाशी ले सकता है, ठीक है। और ढूंढने के लिए फ्रेज बनता है, फिर इसके साथ में फोर लगाना पड़ता है। I am searching for a new location, I am searching for a new house, किराए का। तो वहां सर्च नहीं करना है, वहां सर्च फॉर लिखना है आपने। I am searching for a new house, a new rented house बोलो, घर का मकान भी ढूंढ सकते हो, चलो खरीद खरीद खरीदने वाला। I am search, sorry I am लगाना भूल गया, टीचर छोटी बड़ी सब बताता आपको। तो सर्च वारंट है, अरेस्ट वारंट है, ये तो सुना है ना आपने। तो वो वो कानून की परमिशन है आपको। अब तुमको समझा रहा हूँ, जिस चीज़ की कानून की कानून परमिशन देता है वो काम उचित होगा या अनुचित होगा? उचित ही होगा। इसलिए वारंट का अर्थ उचित भी होता है। इसलिए मैंने कल आपको समझाया था कि this action was warranted, इसका मतलब क्या, ये जो एक्शन लिया गया है ये उचित था, ठीक है ना आपका। His arrest was warranted, इसका मतलब क्या हुआ? इसका अर्थ हो गया बच्चों कि उसकी जो अरेस्ट हुई है वो ठीक हुई है, उचित है वो। और इसी को लिख दूं अगर वो अनवारंटेड थी तो, तो इसका मतलब उसको गलत तरीके से अरेस्ट किया गया, that was unwarranted. Warrant verb भी है, वारंट एक्शन का अर्थ होता है एक्शन का नेसेसरी होना। This situation needs sorry warrants immediate government attention.
बताना मेरा काम है बच्चों, सीखना आपका काम है, सीख सको तो अच्छी बात है। सस्पेंशन को बताया, सस्पेंशन को इनऑपरेटिव बनाना, सस्पेंशन क्या तो होता है टू मेक सस्पेंशन, उसका ऑर्डर सस्पेंशन में है यानी इनऑपरेटिवनेस, ये हो जाएगा इसका सिनोनिम। सस्पेंड आपका वर्ब है, सस्पेंड के दो अर्थ हैं, ठीक है ना, किसी आदमी को मुअत्तिल कर देना, है ना, कि एक सब इंस्पेक्टर ने रिश्वत ली तो उसको सस्पेंड कर दिया, तो सस्पेंड का अर्थ क्या है, उसको मुअत्तिल कर दिया, यानी फिलहाल उसको नौकरी से निकाला नहीं है, लेकिन जब तक उसकी केस का सुनवाई और पूरा नहीं होगा वो तब तक काम नहीं करेगा, काम नहीं करेगा तो तनख्वाह भी नहीं मिलेगी। हाँ, उसको जीवन निर्वाह भत्ता जरूर मिलता है, ये तो पता है ना सबको, अरे वो सस्पेंड हो गया भाई इंस्पेक्टर साहब, रिश्वत लेके चक्कर में पकड़े गए। क्या क्या मुझे पढ़ाना पड़ता है अरे बच्चों, ठीक है। और सस्पेंशन घोल भी होता है, सॉल्यूशन, इसका मीनिंग सॉल्यूशन भी होता है। थोड़ा डिक्शनरी देखने का प्रयास करो बच्चों, घोल घोल सॉल्यूशन, ओ गॉड, ये। और सस्पेंशन आपके गाड़ी के शॉक एब्जॉर्बर्स भी हैं, है ना। आपका अपन कहते हैं ना यार कार के सस्पेंशन कितने शानदार है, हल्का फुल्का खड्डा आता है तो उसको पता ही नहीं लगता है आप, क्योंकि इसका सस्पेंशन अच्छा है। A liquid in which small pieces of solid are contained but not dissolved. A suspension of fine corn flour in corn oil. That's right. That's called liquid solution. क्या क्या पढ़ाएंगे आप? तो किसी चीज़ को सस्पेंड कर देते हो, है ना, तो वो कुछ दिनों के लिए इनऑपरेटिव हो जाता है, वो काम नहीं करता है। जैसे किसी सब इंस्पेक्टर को आपने सस्पेंड किया तो इनऑपरेटिव हो गया वो, he will not work as a sub inspector, he can not put on his uniform, ठीक है ना, और उसको घर पे रहना पड़ता है। उसके जीवन निर्वाह के लिए उसको सरकार एक भत्ता दे देती है, ठीक है ना, जिसको सस्टेनेंस अलाउंस कहते हैं आप। फिर उसके ऊपर केस चलता है, केस प्रूव हो गया तो फिर उसको सज़ा मिलती है, जो भी सज़ा मिले। हो सकता है उसका डिमोशन हो जाए, प्रमोशन का उल्टा होता है demotion. He was demoted, once these charges were proved he was demoted. Sentence बनाओगे तभी तो काम आएगा। जो उसके चार्जेस, उसके ऊपर जो आपको आरोप लगे वो सिद्ध हो गए तो उसको डिमोट कर दिया गया। डिमोट, डिमोट मीन्स उसका पद कम कर दिया गया। डिमोट, प्रमोट का उल्टा होता है, प्रमोट का उसका पदोन्नति करना, और उसका एंटोनिम हो जाएगा डिमोट करना, पद घटाना। और नहीं हुआ तो वापस वो अपने पद पे आ जाता है, तो अपनी ड्यूटी करेगा जैसे भी आप। एनीवे, कहाँ से कहाँ पहुँच गया मैं, चलो। तो रेलेवेंट रूल्स का अर्थ होता है जो ऐसे रूल्स जो सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं, ठीक है ना, आपका तर्क संगत, ठीक है ना, उसको कहते हैं रेलेवेंट। बड़ा सुंदर है वर्ड आपके रेलेवेंट भी आपको। अगर किसी ने कहा कि आप वो कह रहे हो जो जो हम सब्जेक्ट मैटर डिस्कस कर रहे हैं उसके हिसाब से वो विषय संगत नहीं है, तर्क संगत नहीं है, तो मैं आपको ऐसे कहूँगा what you are saying, ये सवाल नहीं है, क्लॉज है, what you are saying, what are you saying नहीं है, what you are saying is not relevant, is not relevant to the subject matter. तो जो आप कह रहे हो वो जो सब्जेक्ट मैटर जिसके ऊपर हम डिस्कस कर रहे हैं वो that is not relevant. आप don't ask me irrelevant questions, इसका उल्टा हो जाएगा इरेलीवेंट। तो ऐसे सवाल जो सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है, मैं english पढ़ा रहा हूँ, आप मेरे को हिस्ट्री के सवाल पूछ रहे हो, तो वो क्वेश्चंस आपके इरेलीवेंट हो गए, ठीक है, ठीक है। जैसे इसका नाउन बनता है रेलेवेंस, ठीक है, विशेष संगतता कोई भी कह लो आपका। जैसे अगर मैं आपको कहूँ कि जो टाइपराइटर्स हैं, सच्ची तो सच्ची बात है, typewriters have lost their relevance, उनकी रेलेवेंस खत्म हो गई। अब टाइप कौन इस्तेमाल करेगा टाइपराइटर का? कोई करता भी है? मेरे ख्याल से मुझे डाउट है। टाइपराइटर महंगा भी है, बहुत महंगा होता है टाइपराइटर, नया कोई लेगा ना तो बहुत महंगा आएगा। इससे अच्छा वो अपने कंप्यूटर ले लेंगे और साथ में आपके एक प्रिंटर ले लेंगे। प्रिंटर भी इंकजेट वाले प्रिंटर आजकल बहुत सस्ते हैं। ओह गॉड, कहाँ से कहाँ पहुँच गया मैं। चलिए आपका फिर इसमें वर्ड था एले, ये मैंने आपको बहुत सारे वर्ड लिखाए थे आप, put to rest, to assuage, to placate, to pacify, ठीक है ना। और टू इसका फ्रेज बना लो एक, to allay, to allay the fears of somebody, ठीक है। इसका अर्थ होता है कि किसी व्यक्ति के या समाज के या लोगों के डर को शांत करना, ठीक है ना। साइड आप कहीं आया कि बैंक सब बिक रहे हैं, सरकार ने फिर एक प्रेस विज्ञप्ति निकाली, नोटिफिकेशन, कि ये गलत है, कोई बैंक नहीं बेचा जा रहा आपका। This allayed the fears of people working in the banks आप, ये तो डर था उनको।
ऑस्टेंसिबली का अर्थ होता है क्लियरली, अपेरेंटली। कोप विथ मैंने आपको बताया, कोप विथ में एक चीज़ का ध्यान रखना बच्चों, एग्जाम में कोप विथ के साथ में ना आप लगा देते हैं, ठीक है, तो आपने ये ध्यान रखना है कि इसकी कोप के साथ में आपका प्रयोग नहीं करना कभी भी। कोप विथ का अर्थ होता है सामना करना, किसी चीज़ को डील करना, तो कोप विथ कि मैंने पूछा क्या जो सिचुएशन है निपटना, इसके साथ में आप निपट सकते हैं, can you cope up with, अभी गलत हो गया आप, विथ this situation. Actually होता क्या है, ये पीपी के साउंड में ऐसा लगता है जैसे आप इसका बिल्कुल इंटीग्रल पार्ट है, लेकिन गलत हो गया, this is wrong. Cope up with नहीं होता है, कोप विथ होता है, ये ध्यान रखना, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। और ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो एग्जामिनर के लिए बड़ी वो चीज़ें होती हैं, ठीक है ना, तो ध्यान रखना, कोप अप कभी नहीं होता, this is wrong. इसमें आप विथ हटा दो, सेंटेंस ठीक हो जाएगा, this is wrong. चलो दोबारा लिख देता हूँ मैं, विथ हटा दो, सॉरी विथ कह रहा हूँ मैं, आप हटा दो। Can you cope with the situation, अब बिल्कुल सेंटेंस ठीक हो गया। क्या आप इस सिचुएशन को हैंडल कर सकते हैं, किसी चीज़ को हैंडल करना। आप आ जाओ बच्चों, मेरे को एक्चुअली मैंने भी तो जो ये फालतू में किया सब ये आपका, अभी मैंने आपको यहाँ से पढ़ाना है, ठीक है ना आपका, ये हमने नहीं पढ़ा था। सस्पेंशन ऑफ रूल्स, आप समझ गए सस्पेंशन रूल्स का अर्थ क्या हुआ? अभी इन रूल्स को इनऑपरेटिव, ये ऑपरेशन में नहीं रहेंगे, यानी इसके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी, ठीक है, इनको अभी सस्पेंड कर दिया गया। वन ऑफ the impugn, अब मैं इसलिए मैंने आपको कहा था कि ये जो आपका editorial था इसमें बहुत वर्ड्स हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा, जिसने भी लिखा होगा ये बहुत शानदार लिखा हुआ है। अब इसमें इम्प्यून वर्ड आ गया, देखो आपको कितनी बार एग्जाम आया हुआ इम्प्यून, ये वर्ब है इम्प्यून, ठीक है। और इम्प्यून का अर्थ होता है किसी के ऊपर दोष लगाना। मैं एक बार डिक्शनरी में आपको दिखाता हूँ इसको, ठीक है, ठीक है। आप अगर इनडायरेक्टली कह रहे हो कि ये आदमी के अंदर एबिलिटी नहीं है, तो you are trying to impugn that he is not capable. ये देखो आप उस पर शक करना, उस पर सवालिया निशान लगाना, किसी उसकी एबिलिटी पे, किसी चीज़ पे डाउट करना, क्वालिटी पे, करेक्टर पे, इम्प्यून आप पे। देखो ध्यान से देखो बच्चों, ट्रांसलेटिव वर्ब है ये, ध्यान रखना, to cause people doubt. Okay, यहाँ देखो, are you impugning my competence. Competence का अर्थ क्या होता है? मेरी मेरा क्या कहेंगे हिंदी में इसको, कॉम्पिटेंस को, मेरी योग्यता, मैं एक प्रोफेशनल डिज़ायर हूँ, डिजाइनर हूँ। अब कोई भी डिजाइनर हो सकता है ये, ठीक है ना, कार का, कपड़ों का, किसी भी चीज़ का। तो मेरी योग्यता पे आप शक कर रहे हो, आप ये कह रहे हो कि मेरी जो कॉम्पिटेंस है, मेरी योग्यता है, ठीक है ना आपका, वो डाउटफुल है। इसको कहते हैं इम्प्यून करना। अब इसका अर्थ आपको उसमें निकालना पड़ेगा कि इम्प्यून्ड रूल्स का अर्थ क्या हुआ। इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, फॉन्ट ये बहुत बड़ा है और मुझे थोड़ा सा उसमें बताना बच्चों कि ये फॉन्ट आपको दिखाई दे रहा है, दिक्कत तो नहीं हो रही है, क्योंकि कभी अभी इतनी बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा, फिर नीचे जगह नहीं बचेगी, फिर मेरे को बॉक्स दोबारा बनाने पड़ेंगे। तो इम्प्यून रूल्स वो हैं कि जिन पे शक है, जिनके सब ऊपर सवालिया निशान है, याद रखना आप। तो ये समझना पड़ता है। One of the impugned rules, वो रूल्स जिनके ऊपर शक है कि काम के हैं या नहीं है, किसी भी तरह का rules require a five yearly renewal और रजिस्ट्रेशन। तो इसमें जो आपके मैंने कहा था कि जो मुद्दा है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, हमको तो शब्दों को सीखना है, मुद्दा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, मैंने उसका बैकग्राउंड आपको बता दिया था, ठीक है। अब वो कह रहे हैं जो रूल्स हैं जिनको गवर्नमेंट ने सस्पेंड किया और आगे शायद उसको उसको वैलिडेट नहीं किया था ना आपका, देखा ना आपका, it was left to expire on thirtieth June, सरकार ने उसको एक्सपायर होने दिया। कारण मैंने आपको बताया कि रूल ये कहते हैं कि आपको जितने क्लिनिक्स हैं उसमें लेबोरेटरीज हैं, अल्ट्रासाउंड क्लिनिक्स हैं, ठीक है ना, आपका इमेजिंग सेंटर्स हैं, उनको रिपोर्ट भेजनी पड़ती है सरकार को, ठीक है। तो अगर रिपोर्ट भेजेंगे तो आपके पास में तो पैरामेडिक्स है ही नहीं, और ऊपर से पेंडेमिक आ रखा है, इसको देखते हुए सरकार ने उसको कुछ दिनों के लिए सस्पेंड कर दिया था कि इसको अभी अभी मत करो, रहने दो, ठीक है, ये इसका अर्थ है। उसके पीछे किस कई लोगों ने फिर पिटीशन दायर कर दी, बात करूँ कि आपने ऐसा क्यों किया, ऐसा करोगे तो सेक्स, अरे सरकार ने कहा भाई थोड़े टाइम के लिए किया यार, हर चीज़ की है ना, लोगों को किस्तें चुकाने के लिए सरकार ने टाइम दिया, जिसे कहते हैं मॉरेटोरियम दिया ना तीन महीने का, और शायद अभी और बढ़ा रही है शायद सरकार। पैसे है नहीं, लोग कहाँ से ई एम आई देंगे मुझे बताओ आपको, फिर सारे सारे डिफॉल्टर हो जाएंगे, फिर क्या करोगे आप, सबको जेल में डाल दोगे, हाँ। तो इसलिए ये बिल्कुल ऐसी हालत है पेंडेमिक की, कोरोना वायरस के कारण, ऐसी कभी हुई नहीं है, ये असाधारण स्थिति है, जैसे ध्यान रखना आप। तो इसमें कुछ आपको ऐसे एक्शन सरकार को लेने पड़ते हैं। तो पिटिशनर का भी जो आप मैंने कहा था ना कंसर्न्स थे, उसकी चिंताएं थे, वो शांत हो गई। तो उसने ये जब उसने ये जाना सरकार से, अरे ये टेम्परेरीली है भाई, बाद में ये वापस ठीक हो जाएंगे। हालांकि फिर भी सरकार ध्यान रखेगी कि कोई एमनियोसेंटेसिस टेस्ट नहीं करा रहा है, सेक्स डिटर्मिनेशन टेस्ट नहीं करा रहा है। लेकिन फिलहाल अब इनको रिपोर्ट भेजने नहीं है तो गड़बड़ तो हो सकती है। कितनी हो जाएंगी, कितने हो जाएंगे आप, इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, है ना आप। लेकिन सरकार के पास में एक उपाय ये था कि भाई या तो इनको जारी रखें, जारी रखेंगे तो जो लोग इसमें लगे हुए हैं काम में, अल्ट्रासोनोग्राफी में, इसमें उसमें, और जो प्रेग्नेंट लेडीज़ आएंगी उनके अल्ट्रासाउंड देने पड़ेंगे, ठीक है, वो तो वैसे भी लेने पड़ेंगे, क्योंकि रिपोर्टें बनाएंगे तो कितना टाइम ख़राब होगा। और ये लोग हमको चाहिए क्योंकि पेंडेमिक के अंदर इनका हमने दूसरी जगह उपयोग करना है लोगों की जान बचाने में, तो क्या किया जाए फिर आप तो यही करोगे ना, इसको कुछ टाइम के लिए सस्पेंड कर दो। उनको सस्पेंड कर दिया तो वो रूल्स आपके इम्प्यून हो गए, जिसके ऊपर सवाल या निशान लगे हैं, पिटिशनर के पिटिश पिटिशन दी तब जाके एक्शन हो रहा है, ठीक है। तो उनकी रूल की जो रिक्वायरमेंट है कि पाँच पाँच साल में इनका रजिस्ट्रेशन रिन्यू होना चाहिए, ठीक है ना। जितनी भी जेनेटिक लेबोरेटरीज हैं, अल्ट्रासाउंड क्लिनिक्स हैं, इमेजिंग सेंटर्स हैं, subject to the fulfilment of eligibility criteria. इसका मतलब ये भी नहीं है कि हर कोई आपका वो रिन्यू करा ले, शर्त ये है यहाँ सब्जेक्ट टू करता है ऑन the condition that, ध्यान रखना ये सब्जेक्ट बड़े बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, कई शब्द ऐसे आते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, हमारी आदत है ये, सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट मतलब विषय होता है, आज का सब्जेक्ट क्या है तो सोचते हैं सब, अरे भाई सब्जेक्ट का इसमें जो प्रयोग है वो डिफिकल्ट है, इतना डिफिकल्ट भी नहीं है, बात कर रहा हूँ आपसे, लेकिन ये सीखना पड़ेगा आपको। सब्जेक्ट सब्जेक्ट टू का होता है, ठीक है ना, ऑन the condition, ध्यान रखना आपको, ठीक है। अगर मैं आपको कहूँ कि हम आपका लाइसेंस रिन्यू कर देंगे सब्जेक्ट टू the condition, कभी कभी ऐसे भी होते हैं सब्जेक्ट टू the condition, यानी इस शर्त के साथ में कि वो आपने हथियार बेचा नहीं है, या बेच दिया आपने, आपके पास नहीं है तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें ये इस कंडीशन के साथ में on the condition that the fulfilment of eligibility criteria, criteria का अर्थ होता है शर्त, कंडीशन, स्टैंडर्ड, उसको कहते हैं क्राइटेरिया, और ये वर्ड प्लूरल फॉर्म है, ठीक है, इसका सिंगुलर फॉर्म होता है क्राइटेरियन। इस कॉलेज में एडमिशन का एक ही एक ही क्राइटेरियन है, there is only one criterion of admission to this college, कि आपने ट्वेल्थ में इतनी परसेंटेज मार्क्स लाए गए, तो किसी ने कहा नहीं एक ही नहीं और भी हैं, तो वो क्राइटेरिया हो जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये थोड़ी कि हर एक का पाँच साल के अंदर रिन्यूअल हो जाएगा, नहीं, साथ में आपको उसके लिए बहुत सारी कंडीशंस हैं, ठीक है। Let us not go into that कि आपका जो रेडियोग्राफर्स हैं, जो आपके अल्ट्रासोनो सोनोलॉजिस्ट हैं, उनका ये पढ़ाई की होनी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, फलानी डिग्री होनी चाहिए, बहुत सारे लफड़े हैं उसमें, ठीक है।
अनदर मैंडेट्स, अनदर का अर्थ है तो दूसरा रूल, ध्यान रखना है, दूसरा रूल ये निश्चित करते हैं। मैंडेट का देखो, मैंडेट के मैंने कई बार आपको अर्थ बताए हैं। मैंडेट का मतलब आदेशित करना, आदेश देना, ठीक है ना आपका, किसी चीज़ को नेसेसरी बनाना। मैंडेट वर्ब है, नाउन है, एक एक शब्द को सीखना पड़ता है बच्चों। जैसे जी B J P has the B J P has got the mandate to run the country, तो मैंडेट का मतलब जनादेश भी होता है। और यहाँ पर मैंडेट वर्ब के रूप में अनदर मैंडेट्स that, इसका मतलब क्या हुआ, टू मेक नेसेसरी। और ये अनदर क्या है, ये दूसरा रूल है। दूसरा रूल ये जरूरी करता है कि these diagnostic establishment to submit monthly records. अब बताओ, मंथली रिकॉर्ड भेजना उनको on the conduct of pregnancy related procedures to the designated authority. Now designated का अर्थ होता है नामित, एक अथॉरिटी को बना रखा है, वो कोई भी हो सकता है, स्टेट का या स्टेट का तो नहीं होगा, सेंटर का होगा, कोई हेल्थ मिनिस्ट्री का, उसको आपने हर महीने रिपोर्ट भेजनी है। बताओ आप, कितना बड़ा काम हो गया। तो अगर ये लोग जो लगे हुए हैं मंथली रिपोर्ट भेजते रहेंगे तो काम कौन करेगा फिर पेंडेमिक में, कोरोना वायरस के चक्कर में, ठीक है ना, इनका आपने इनको काम में लेना है लोगों की जान बचाने के लिए, समझ आया आपको? अदरवाइज इनको हर महीने रिपोर्ट भेजनी पड़ेगी एक डेजिग्नेटेड अथॉरिटी को। डेजिग्नेटेड का अर्थ होता है नामित, नॉमिनेटेड, डेजिग्नेटेड नामित, नॉमिनेटेड। इस काम के लिए हमने इसको नॉमिनेट किया है तो आपने इसी को रिपोर्ट भेजनी है मंथली। बताओ कितना बड़ा भारी काम है, हर मंथ में रिपोर्ट भेजनी है। State governments and union territories are required to furnish a quarterly report to the centre. अब ये तो सेक्स रेशो को बचाने के लिए सरकार को करना पड़ा, कितना काम है देखो आप। और जो आपके राज्य सरकारें हैं और जो यूनियन टेरिटरीज हैं, केंद्र प्रशासन क्या केंद्र शासित प्रदेश हैं, है ना, उनको क्वार्टरली यानी आपका एक क्वार्टर में एक रिपोर्ट भेजनी सेंटर को on the implementation of the law. ये लॉ के ये जो आपका क्या था लंबा चौड़ा थे ना आपका एक्ट, उसकी इम्प्लीमेंटेशन, उसके क्रियान्वयन के, लॉ के क्रियान्वयन की एक रिपोर्ट भेजनी है। कितना काम है देख रहे हो आप। और फिर क्या होगा, the union health ministry had maintained that various procedural deadlines were relaxed in the wake of, अभी आगे इन the wake of, इसको मैं आपको कराता हूँ अभी, were in the wake of public health crisis. Public health crisis मतलब क्या हुआ, कोरोना वायरस के चक्कर में, in the wake of, as a result of, तो ये प्रोसीजरल डेडलाइंस थी। प्रोसीजर डेडलाइन समझते हो भाई, जो अपने काम करते हैं ना अपन, उसकी कुछ आपने डेडलाइन बना रखी थी। ये डेडलाइन तो है, हर महीने रिपोर्ट भेजनी है क्वार्टर में, राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों ने अपना हेल्थ मिनिस्ट्री को रिपोर्ट भेजनी है। तो इनको रिलैक्स कर दिया गया था कोरोना वायरस की प्रॉब्लम को देखते हुए, समझे आपका। एंड that such flexibility, ये जो रियायत सरकार ने दी, वुड इन नो वे, ये किसी भी तरह से जो लॉ के लार्जर ऑब्जेक्टिव्स हैं, इस कानून के जो लार्जर ऑब्जेक्टिव्स हैं, लार्जर ऑब्जेक्टिव क्या है कि कोई ऐसा काम ना हो कि लोग अपने बच्चे का सेक्स तय करके फिर उसको पैदा करें, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो that will that किसी तरह से वो जियोपार्टाइज नहीं होगा। जियोपार्टाइज का अर्थ होता है पुट इन डेंजर या इन डेंजर। ये वर्ड आना अभी एक ही करा रहा हूँ मैं आपको वर्ड, आप पहले इसका मुझे पता आपको समझ आ गया नहीं आया आपका। तो एक शॉर्ट में आपको एक बार फिर समझाता हूँ कि कितना काम था, सरकार ने क्यों सस्पेंड किया ये लॉ, सॉरी लॉ तो नहीं किया, लॉ को नहीं किया, रूल्स को किया। तो लॉ मेन जो लॉ है ठीक है ना, वो एक्ट है, उसके तहत फिर बहुत सारे रूल्स बने। रूल्स के तहत महीने महीने इनको रिपोर्ट भेजनी आगे, ठीक है, किसी नामित अधिकारी को, और स्टेट को और केंद्र शासित प्रदेश को क्वार्टर में एक रिपोर्ट भेजनी है। बताओ कितने सारे लोग लगे रहेंगे, लगे रहेंगे तो फिर ये काम में कैसे लेंगे आप, और सारे सारे ये टेक्निकल आदमी सारे सारे। तो कोरोना वायरस के चलते हुए, ठीक है ना, ये सरकार ने कुछ दिनों के लिए रिलैक्स कर दिए कि अभी रहने दो, मत भेजो, ताकि जो लोग लगे हुए हैं इनको कोरोना वायरस में लोगों की जान बचाने के लिए इस्तेमाल किया जा सके। लेकिन सरकार कह रही है कि ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी, ये ऐसी जो रियायत है, ये किसी भी तरह से लॉ का जो बड़ा ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, उसको खतरे में नहीं डालता, क्योंकि कुछ समय समय के बाद में ये सब बंद हो जाएंगे और फिर पहले जैसी कार्रवाई शुरू करनी पड़ेगी। अब मैं आपको बताता हूँ क्या क्या हमने सीखना है। रिक्वायर्ड टू फर्निश, या फर्निश का मतलब होता है देना। आप देखो किस तरह से शब्दों के अर्थ चेंज होते हैं, ठीक है। फर्निश का मतलब कई रूप से होता है। फर्निश का मतलब किसी मकान में फर्नीचर वगैरह, पर्दे पर्दे ये फर्निश करना, उनको उपलब्ध कराना। अगर मैं आपको कोई कहूँ आपको, और आजकल थोड़ा हमको समझना भी है कि आजकल बहुत सारे मकान मिलते हैं जो वेल फर्निश होते हैं। वेल फर्निश समझ गया आपका, ठीक है ना, क्योंकि नहीं तो फिर पहले ज़माने में था ना आपका कि आप यहाँ से कहीं ट्रांसफर वहाँ जा रहे हो तो अपनी बकरी भी ले जा रहे हो, जलाने के फायरवुड भी साथ में लेके जा रहे हो, ठीक है ना, आपका गोबर के उपले भी लेके जा रहे हो, हाँ, दुनिया भर का तामझाम। अब कोई नहीं करता। आप एक सूटकेस पकड़ा गए, आप मकान किराए पे लेते हो, वो वेल फर्निश्ड है, पर्दे लगे हुए हैं, आपको पर्दे लेने की जरूरत नहीं है, आपका टेबल है, कुर्सी है, बेड है, मैट्रेस है, पिल्लो है। फिर आपने केवल अपने सूटकेस से एक चादर निकालनी है, तकिए के खोले निकालनी है, और एक आपके पास में कंफर्टर होगा ओढ़ने के लिए, वो आपका हो गया। आपने कुछ नहीं करना। आप किचन में सारा सामान है, बाजार सामान लाए, डब्बों में डाला, गैस की आपका सब है, ठीक है ना, आपका मीटर्ड गैस है, मीटर्ड गैस। तो आजकल यही सिस्टम है। कहाँ कहाँ आप अपना ये फायरवुड का एक वो बना के गठरी लेके जाओगे सर में उठा के। फर्निश का मतलब समझ गया आपका। तो अगर मैं आपको कहूँ my landlord is furnishing my room, एक नहीं कहते ना शिफ्ट नहीं किया कि नहीं मेरा ये नया मकान है और लैंडलॉर्ड जो है उसको कमरे को फर्निश कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ? तो इस सेंटेंस में फर्निश का अर्थ होता है कि मेरे कमरे में वो आवश्यक चीज़ें जो भी होती हैं, इसमें टेबल, कुर्सी, किचन में सामान, बेड, सोफ़ा, आपकी कर्टेन्स वगैरह लगा रहा है, ठीक है। Now to furnish a report का अर्थ होता है टू सबमिट अ रिपोर्ट, या ध्यान रखना आप। तो शब्दों कैसे अर्थ चेंज हो देखो आप, अब इसका मीनिंग सबमिट हो गया आप, टू सबमिट अ रिपोर्ट। अरे यार क्या प्रॉब्लम है यार ये, to submit a report, report submit करना। Furnish a list of students who are absent. तो मैं आपको कह रहा हूँ, प्रिंसिपल हूँ मैं, आपको टीचर को बता रहा हूँ, मेरे को छात्रों की लिस्ट दो, ठीक है, आपका देना। क्वार्टरली रिपोर्ट, ओके। इंप्लीमेंटेशन आपको आता है, इंप्लीमेंटेशन उसका क्रियान्वयन, ठीक है ना, आपका इन्फोर्समेंट। इंप्लीमेंटेशन का अर्थ होता है क्रियान्वयन, यानी इन्फोर्समेंट, लागू होने करने का कार्य। थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा बच्चों में, बहुत लंबा हो गया है। ओ गॉड, अभी तो बहुत लंबा है और आगे खत्म हो गया क्या ये? मेरे को ये भी करना पड़ेगा अभी। मैंने कहा तो नहीं, ज़्यादा लंबा हो गया तो ये फिर मेरे को बॉक्स बनाने पड़ेंगे नए। भैया ये काम आसान नहीं होते ऐसे रे बच्चों। नहीं पूरा हो गया शायद, अंदर है नहीं, इसको टेस्ट करने के लिए ऐसा करना पड़ता है। आगे जा रहा नहीं तो कोई दिक्कत, इसका पूरा है, thank God पूरा हो गया था, नहीं और बॉक्स बनाने पड़ते हैं कहीं, शायद अभी बनाने पड़े। ओ गॉड। और जियोपार्डाइज का अर्थ होता है खतरे में डालना। ऐसा नहीं है कि हमने ये अभी छूट दे दी तो पूरा लॉ ही खतरे में आ गया, कानून खतरे कानून खतरे में नहीं आया। ब्रिटिश english में अपन एस लगाते हैं, ध्यान रखना आपका, जियोपार्डाइज इसका अर्थ होता है, मैं इसको डाल देता हूँ, ऐड टू डिक्शनरी कर देता हूँ, ठीक है। इसका अर्थ होता है to put into danger, ऐसे, और इसका नाम होता है jeopardy, danger. If I say jeopardize his career, इसने जेड अपने आप कर दिया, इसको मुझे इसमें डिक्शनरी में डालना पड़ेगा। टू सेव his friend, अपने फ्रेंड को बचाने के लिए उसने अपना जो नौकरी थी, करियर में नौकरी, उसको खतरे में डाल दिया। I hope it is Understood now? ठीक है। इन नो वे में किसी भी तरह से नहीं, in no way means in in no way का जैसे शब्द है वैसे अर्थ है, किसी भी तरह से नहीं। अब आपको समझ आ गया होगा, सरकार कह रही है कि इन रूल्स को हमने फ्लेक्स फ्लेक्सिबल बनाया है, थोड़ा उसमें रिलैक्सेशन दिया है, लेकिन ये किसी भी तरह से जो उसका लॉ का ऑब्जेक्टिव है उसको जियोपार्डाइज नहीं करता। इसका मतलब ये नहीं है कि लोग गलत काम भी कर लेंगे, उसके ऊपर नज़र रखेंगे, लेकिन इन लोगों की जो उसमें लगे हुए हैं काम में, इनकी सेवाएं हमको कोरोना वायरस के लिए चाहिए थी, पेंडेमिक से लड़ने के लिए, इसलिए हमने ऐसा किया। I hope कि it is clear. अब आप नेक्स्ट पैराग्राफ पे आओ। ऑथर कह रहा है on the other hand activist, अब कई एक्टिविस्ट ने इसमें नाराज हो गए, सस्पेंड किया ना भाई, ऐसे क्यों कर दिया आपने, सत्यानाश हो जाएगा। Activist saw no rationale whatsoever behind the suspend, उनको ये जो रूल को सरकार ने सस्पेंड किया ना, उसमें उनको कोई रैशनल नजर नहीं आया। कितने इंपॉर्टेंट वर्ड है। रैशनल का अर्थ होता है उपयुक्तता, अप्रोप्रिएटनेस, लॉजिक, ठीक है, ये इसके मीनिंग है। औचित्य, जिसे हिंदी में कहते हैं ना औचित्य, हिंदी में कहते हैं ना औचित्य, तो वो होता है रैशनल। उसको वहां ट्रांसफर करने का औचित्य मुझे समझ नहीं आया। तो क्या कहोगे, I could not understand the rationale of transferring him there. इसको प्रयोग करोगे तभी तो आएगा ना बच्चों, नहीं तो कैसे आएगा। रैशनल समझ आ गया नहीं आया? लॉजिक, औचित्य, उसके उचित कारण, ठीक है ना, बेसिस, क्या आधार था, किस आधार पे किया आपने, इसको बहुत सुंदर बड़े आने चाहिए आप। और ये रैशनल नहीं है, ध्यान, ये रैशनेल है, ये नाउन है। अभी समझाता हूँ, अभी रुको आपका, ठीक है। जस्टिफिकेशन भी कह सकते हो आप, औचित्य, किन आधार पर, ग्राउंड्स पे आपने ऐसे किया, ग्राउंड्स थोड़ा अलग है। अब समझ आ गया रैशनल, औचित्य, उसकी उचितता, एक्शन की उचितता। तो activist could not understand the rationale of suspending these rules, उनको समझ नहीं आया, तो सरकार को समझाना पड़ा, अरे भाई हमेशा के लिए बंद नहीं हुआ है, थोड़ा टाइम के लिए इसको टल जाने तो इनकी सेवाएं हमें चाहिए, और दो चार लोग अगर उल्टा उल्टा काम कर लेंगे तो भी पकड़े जाएंगे, तो फिर उनके खिलाफ एक्शन ले लेंगे, तो आप चिंता मत करो, ठीक है। लेकिन एक्टिविस्ट कह रहे हैं कि इसके तो ये तो ये तो औचित्य नहीं हुआ। Since the operation of diagnostic laboratory had been declared essential, क्योंकि ये तो एसेंशियल सर्विसेज हो गई। अरे एसेंशियल सर्विस तो हो गई है, लेकिन ये रिटर्न बना रहे हैं, रिपोर्टें भेज रहे हैं महीने महीने की, बहुत काम हो जाता है। इस काम में दुखी होंगे तो फिर वो ध्यान नहीं दे पाएंगे आप, तो सरकार ने ये कहा, ठीक है। रेशनल समझ आ गया बच्चों, औचित्य। मैं आपसे किसी चीज का औचित्य पूछ रहा हूँ, what is the rationale of of shifting your business there.
business to another city. चलो ये कहता हूँ आपको। तो यार मुझे औचित्य, आपने अपने बिजनेस उधर क्यों लेके गए जबकि वो शहर तो बड़ा है नहीं? कारण हो सकता है उसके पास में उचित कारण हो सकता है। मैं आपको ये कह रहा था कि ये वर्ड रैशनल है और एक वर्ड होता है रैशनल। रैशनल का अर्थ होता है विवेकी। english में कहते हैं ना, man is a rational being. इंसान के अंदर विवेक होता है। इंसान और जानवर में एक ही अंतर है, ठीक है। जानवर में रैशनल नहीं होता, इसलिए गाय जा रही है, कोई आपके व्हील बैरो में सब्जी बेच रहा है तो वो मुंह डाल के गोभी का फूल खा जाएगी, ठीक है ना आपका। किसी को कहीं सुसु लगी किसी जानवर को तो जहाँ है वो खड़ा खड़ा ही सुसु कर देगा। लेकिन आदमी के अंदर ये विवेक है। विवेक का अर्थ होता है to differentiate between good and bad, तो ये जानवर में नहीं होता है, ठीक है ना। ठीक है, आप समझ आ गया आपका। और आदमी अगर इरेशनल है तो अविवेकी है, वो अविवेकी, अपने विवेक का इस्तेमाल नहीं कर सकता आप, ठीक है। He becomes irrational sometimes, तो इसका मतलब अपना विवेक खो देता है। तो ये शब्दों को आपने ढंग से सीखना है, जानना है। विवेक वो चीज़ है जो आपको गलत काम करने से रोकती है। अगर मैं आपको कहूँ he becomes he becomes irrational sometimes, कभी कभी वो अपने विवेक खो देता है, ये इसका मीनिंग हो गया। He becomes irrational sometimes, ठीक है। इसमें समटाइम्स आपका एडवर्ब है, ध्यान रखना आपका। हाँ, एनीवे आगे बढ़ो। तो ये उनको समझ नहीं आया, वो कह रहे हैं तो एसेंशियल सर्विसेज हैं तो बंद तो होनी नहीं है, तो सरकार कह रही है कब बंद कर रहे हैं। लेकिन ये जो काम में लगे हुए हैं भैया, हमको इनकी सेवाएं कोविड में चाहिए, है ना, पेंडेमिक के लिए चाहिए। They were understandably apprehensive, they means activist, ये समझना आपने, दे किसके लिए, एक्टिविस्ट के लिए। और अंडरस्टैंडिंग का मतलब मतलब होता है कि ये समझा जा सकता है आराम से, ठीक है, यानी ये क्लियर है, अंडरस्टैंडिंग एप्रीहेंसिव। अब सब वर्ड सीखने पड़ेंगे आपको। That the freeze, freeze का मतलब सस्पेंड किया वो है, वो result in large scale violations, इसके कारण लार्ज स्केल, लार्ज स्केल में क्या हो जाएगा, कितने हो जाएंगे, उसको खास फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो वो दे का मतलब एक्टिविस्ट चिंतित थे, इस समझ के बच्चों दे समझना पड़ेगा दे किसके लिए, ये तो language की अंडरस्टैंडिंग भी गलत हो जाएगी आपकी। तो आपने इसका एंटीसीडेंट देखना है, दे का एंटीसीडेंट क्या है, एक्टिविस्ट हैं, तो वो they were understanding understandably apprehensive. Apprehensive का मतलब होता है फिक्र, फिक्रमंद, ये वर्ड भी सीखना पड़ेगा आपको, एप्रीहेंसिव। एप्रीहेंसिव मीन्स वरीड, आप इसके अंदर घुसना पड़ेगा। ये इसका जो वर्ड है आपका मेन वो है एप्रीहेंड। एप्रीहेंड के तीन अर्थ हैं।
इसलिए मैं आपको कह रहा था कि कभी कभी ऐसे भी आते हैं आपके ये editorial जिसमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। एप्रीहेंड का एक अर्थ होता है टू अंडरस्टैंड, ध्यान रखना बच्चों, ये खतरनाक वर्ड में से एक वर्ड है। If I say I could not apprehend what he said, तो जो उसने कहा वो मेरे समझ नहीं आया। मैं फिर कह रहा हूँ आपसे बार बार, प्लीज इसको पूरा देख लेना, आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। ये इतने सब सीखे आपने जिसके हद नहीं इसमें, ठीक है ना। I could not apprehend what he said, तो इसका मतलब क्या हुआ? I could not understand what he said, मुझे समझ नहीं आया। इसका बी बी मीनिंग होता है टू अरेस्ट। बताओ, the police have apprehended the culprits involved in this case, involved in this case. इस केस में जो शामिल थे वो सारे सारे को गिरफ्तार कर लिया। और सी अर्थ है टू have worry. तीसरा इसका अर्थ है to have worry और fear. If I say I apprehend danger to my life, इसका तो मुझे मेरी ज़िंदगी का खतरा है। तो पहले आपको एप्रीहेंड वर्ड आना चाहिए, तब आपको एप्रीहेंसिव आएगा, ठीक है। अब समझ आ गया। अब मैं एप्रीहेंड वर्ड का इस्तेमाल करूं तो मैं आपको कहूंगा I am apprehensive about my success. तो क्या मीनिंग हो गया आपका? इसका मीनिंग हो गया कि अपने सफलता के लेके मेरे को शक है। क्लियर हो गया? हाँ। और अंडरस्टैंडिंग मतलब क्या हुआ? अंडरस्टैंडेबली का कि बिल्कुल ये समझ में आ रहा है कि वो लोग चिंतित क्यों हैं। एक्टिविस्ट है ना वो, तो वो चाहते हैं कि सेक्स का रेशो बिल्कुल भी बिना बिगड़े, तो अंडरस्टैंडेबल दे वर एप्रीहेंसिव। और ये फ्रीज का अर्थ है सस्पेंशन, the freeze, ये भी ध्यान रखना आपका। बताओ, फ्रीज तो वर्ब भी है। The freeze means suspension of rules. तो रूल को जो सरकार ने रिलैक्स किया है, थोड़ा फ्लेक्सिबल बनाया है कुछ टाइम के लिए, वो रेफरेंस है ये। अगर आपको ये समझ आया कि फ्रीज का संबंध किससे है तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, बहुत ध्यान रखना आप, ठीक है। Are you getting my point? Suspension rules. तो उनका ये ऐसा डर था कि इसका जो रिजल्ट होगा, रिजल्ट इन, रिजल्ट इन भी एक फ्रेज शानदार सा, जिसका परिणाम इसमें होगा, किसमें? लार्ज स्केल वायलेशंस में। वायलेशन का मतलब रूल को ब्रेक करना।
वायलेट से बना हुआ है, उल्लंघन करना, टू इम्फ्रिंज करना रूल को, ठीक है ना आपको, टू ब्रेक अ रूल, ठीक है। और वायलेशंस आपके इन्फ्रिंजमेंट हो गए, ये प्लूरल फॉर्म है इन्फ्रिंजमेंट। सब सीखना आपने ये, ठीक है। आप समझ आ गया आपके, मेरे ख्याल उनकी भी चिंता आपको समझ आ गया होगी, लेकिन बाद में उनको भी समझ आ गया, ठीक है। It is one thing to condone delays in the completion of formalities via an administrative order. अब वो ये कह रहे हैं कि कंडोन का मतलब माफ करना होता है, कंडोन का अर्थ होता है माफ करना, टू फॉरगिव, और फिर अर्थ होता है टू रिलैक्स। आना चाहिए। कई लोग फौज में भर्ती होते हैं ना, तो उनकी हाइट कम हो जाती है। ऑफिसर्स के लिए हाइट का ज़्यादा लफड़ा नहीं है, लेकिन जो आपके सोल्जर्स के रूप में, सिपाही के रूप में भर्ती होते हैं तो उनकी हाइट ठीक होनी चाहिए। हाँ, अगर वो पहाड़ के इलाके के नहीं है, गढ़वाल के या हिमाचल वगैरह के, उनको छूट मिलती है, तो है ना आपका। तो एक लड़का है, समझो कि पाँच फुट सात इंच हाइट चाहिए, वैसे पाँच फुट सात इंच नहीं है शायद, नहीं है, पाँच फुट सात इंच है, है ना। सिपाही में भर्ती हो रहा है वो, और हाइट उसके बेचारे की दो सेंटीमीटर या तीन सेंटीमीटर या दो इंच कम है, ठीक है, तो वो तो भर्ती हो नहीं पाएगा, नहीं उसके लिए फिर शर्तें हैं। तो उसमें कई बार ऐसे रूल बने होते हैं, कभी वो हो जाते हैं, कभी उनको चेंज कर देते हैं, कि अगर आपने स्टेट लेवल के स्पोर्ट्स में भाग लिया है, स्टेट लेवल की, स्कूल में नहीं, स्टेट लेवल की उसमें, तो फिर आपको दो इंच का रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है। Your deficiency of your height will be condoned if you have participated in state level games and sports. समझ आ गया आप? समझ नहीं? जो हाइट की जो कमी है ना, deficiency of height will be condoned by two inches. तो यहाँ पर माफ करना नहीं है ना, ये छूट देना हो गया, लिखा ना relax. If you have participated in state level games, और नेशनल लेवल पे वो तीन इंच कर देंगे ऐसे, तो आगे कंडोन। तो वो क्या, और वो ये कह रहे हैं कि भाई उनके जो फॉर्मेलिटीज़ में जो देरी होती है उसको तो माफ़ किया जा सकता है, रिलैक्स किया जा सकता है एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के तहत, प्रशासनिक आदेश के तहत, ठीक है। लेकिन गजट नोटिफिकेशन से उसको फ्रीज कर देना, गजट सरकार निकालना गजट नोटिफिकेशन, उसको फ्रीज कर देना, ये तो बिल्कुल अलग बात है। उनका कहने का मतलब ये था अल टुगेदर पूरी तरह से, अल टुगेदर का अर्थ होता है पूरी तरह से, ठीक है। यहाँ पर अल टुगेदर का अर्थ है पूरी तरह से, कंप्लीटली। कंप्लीटली किस सेंस में वो भी समझना है आप। If I say it is an altogether different thing, altogetherly भी कर सकते हो डिफरेंट के आगे, It is an altogether different thing या डिफरेंट, ये पूरे तरह से अलग है, कंप्लीटली डिफरेंट है। It is altogether different thing. तो वही कह रहे हैं कि रिलैक्स कर देते हैं आप, आपने पूरा फ्रीज कर दिया, डिक्लेयर फ्रीज कर दिया, और उसके लिए फिर आपने गजट नोटिफिकेशन निकाला, राजपत्रित विज्ञप्ति निकाली आपने। I hope कि आपके समझ में आ गया है, ठीक है। तो आगे चले, यहाँ से लेके चलता हूँ मैं आपको, और मेरे को उम्मीद है कि इसमें पूरा हो जाएगा शायद ये, ठीक है। इन एनी केस, यानी चलो कैसे भी मामला है, तो इन एनी केस मतलब किसी भी केस में पच्चीस साल का जो जूरिस्प्रूडेंस है अराउंड the, ये जो लेजिस्लेशन है इसमें जो आपका जूरिस्प्रूडेंस का अर्थ होता है आपका न्याय, न्याय व्यवस्था, ठीक है ना, आपका लॉ की स्टडी is called jurisprudence. इस लेजिस्लेशन यानी एक्ट, ये जो P C P N D T act है, ठीक है आपका, इसका जो जूरिस्प्रूडेंस है, जूरिस्प्रूडेंस है, इसका जूरिस्प्रूडेंस का अर्थ होता है लॉ की स्टडी, ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो मैं बात कर रहा था जूरिस्प्रूडेंस की, स्टडी ऑफ लॉ। तो वो कह रहा है वो जस्टिफाई नहीं करता कि एक जस्टिफाई का उचित ठहराना, सैंग्वाइन अप्रोच, फिर आगे बढ़ा गया सैंग्वाइन, बड़ा अच्छा वर्ड है ये, सैंग्वाइन का अर्थ होता है ऑप्टिमिस्टिक। अब ऑथर ने ऐसा क्यों क्यों कहा वो मुझे भी समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। आप ऑप्टिमिस्टिक, सैंग्वाइन का ऑप्टिमिस्टिक, इसका इस्तेमाल कैसे करोगे आप, यानी hopeful, full of hope. I am sanguine adjective है, I am sanguine about my success, तो मैं अपनी सफलता को लेकर आशावान हूँ, सैंग्वाइन। अब इसका एक नाउन है बच्चों, जिसका है तो एक ही फैमिली का ही, कि उसमें कलर लाल है, लाल कलर आशा को दर्शाता है, लेकिन सैंग्विनरी, सैंग्विनरी, सैंग्विनरी एक नेगेटिव वर्ड है, ये नाउन है, और इसका अर्थ होता है खून खराबा, ब्लड शेड, ब्लड शेड, ध्यान रखना, ठीक है, खून खराबा, कार्नेज, ठीक है ना। The terrorist had a sanguinary, ठीक है ना आपका idea, they had a sanguinary design तो उनका एक एक डिज़ाइन लेके आए थे वो, यानी आइडिया, डिज़ाइन वाला आइडिया, खून खराबा करने का आइडिया, ठीक है, तो आना चाहिए। अप्रोच का मतलब आपका किसी चीज़ को करने का तरीका। On the enforcement of its various provisions, ये मुझे समझ नहीं आया, मेरे को भी समझ नहीं आया एक्चुअली वो क्यों कहना चाहता है। Does not justify a sanguine, है ना। A case in point, case in point का अर्थ होता है एक उदाहरण ये है, an example. Case in point का अर्थ होता है ये, इसका मीनिंग ये एग्जाम्पल होता है, ध्यान रखना, का अर्थ होता है एन एग्जाम्पल, याद रखना ये सब चीज़ें छोटी मोटी। और इसका जो उदाहरण है वो ये है कि ongoing litigation regarding the eligibility of medical practitioners to conduct ultrasound procedures. और उसका उदाहरण ये है कि इसके अंदर भी ऑन गोइंग लिटिगेशन चल रहा है। लिटिगेशन का अर्थ मुकदमा, लिटिगेशन का अर्थ होता है बच्चों मुकदमा, ठीक है ना, आपका कोर्ट केस, मुकदमा, ठीक है, ठीक है ना। I don't want litigation in this case, मुझे इसमें कोर्ट का मुकदमा नहीं चाहिए, ये कोर्ट के बाहर ही सेटल हो जाए तो अच्छा है। सब प्रयोग करना सीखो, मैं सबके समय दे रहा हूँ आपको। I don't want litigation in this case, इस मामले में मेरे को मुकदमेबाजी नहीं चाहिए हमें। और एक इसका वर्ड बनता है जो एग्जाम कई बार आया है, लिटिजियस सोसाइटी, जो हमारी सोसाइटी नहीं है, क्यों हम इतने पढ़े लिखे हैं नहीं, अवेयर भी नहीं है अपनी अपने हक को लेकर। तो लिटिजियस सोसाइटी वो होती है जो छोटे से केस में भी मुकदमा कर देती है, ठीक है। तो अमेरिकन्स के लिए कहा जाता है, अगर अमेरिका में और किसी घर का धुआं आपके घर में आ गया तो आपके खिलाफ वो कोर्ट में केस कर देगा, उनके अपने अटॉर्नीज होते हैं और आपको दस हज़ार का मुआवजा उनको देना पड़ेगा। Americans are a litigious society. अपने लिए क्या कहेंगे, Indians are not a litigious society. <laughs> धुआं आ गया घर में, आप अगर कोई कहे तेरे तेरे धुआं मेरे आ रहा है, तो हो गया मैं क्या करूँ, धुआं आ रहा है, मैं थोड़ा डाल रहा हूँ, अपने आप जा रहा है, क्योंकि हमको पता ही नहीं है लॉ ऑफ टॉर्ट क्या होता है, लॉ ऑफ टॉर्ट्स क्या होता है। तो ये सब चीज़ें बच्चों धीरे धीरे आएंगी देश में, बहुत टाइम लगेगा, अभी हम बहुत पिछड़े हुए हैं, ठीक है ना, बहुत पिछड़े हुए हैं। ये तो पढ़ाते भी नहीं है लॉ ऑफ टॉर्ट्स क्या है, अब पढ़ाना शुरू किया हमारे यहाँ, इसको कॉमन लॉ भी कहते हैं, इंग्लैंड में बहुत बहुत पुराना लॉ है। एनीवे, तो ये जो अभी जो मुकदमा ऑन गोइंग का मतलब जो which is going on, on going जो मुकदमा है किसके बारे में, कि मेडिकल प्रैक्टिस की एलिजिबिलिटी को लेकर, ठीक है, अल्ट्रासाउंड प्रोसीजर को करने के लिए कि वो जो मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं वो अल्ट्रासाउंड करने के लिए एलिजिबल है या नहीं है, उसको लेकर मुकदमा चल रहा है, वो इसका एक उदाहरण है।
कि इतने सालों, अब मुझे समझ आ रहा है क्यों कह रहा है वो, इतने सालों से हमने ये लॉ की स्टडी की है तो उसमें कोई हमारा तरीका कोई बहुत ज़्यादा होपफुल नहीं है कि ये भी तय नहीं कर पाए हम, अभी भी अभी भी इसमें झगड़ा चल रहा है। In February two thousand sixteen the Delhi High Court struck down. Now strike down करता किसी लॉ के लिए इस्तेमाल करते हैं तो उसको कैंसिल कर देना, स्ट्राइक डाउन कोई भी, इसका मीनिंग होता है टू कैंसिल। क्या क्या कैंसिल करना, लॉ, कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, कोई कॉन्ट्रैक्ट हो उसको कैंसिल कर देना एटसेट्रा। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने, ठीक है, दो हज़ार चौदह बना था ये P C P N D D T, तो उसकी कोई रिक्वायरमेंट थी, उसको उसने दिल्ली हाई कोर्ट ने बकवास है इसको कैंसिल कर दिया, ठीक है। और उसमें रिक्वायरमेंट क्या थी कि सिक्स मंथ का ट्रेनिंग पीरियड चाहिए पर्सनल के लिए कैरिंग आउट अल्ट्रासोनोग्राफी, और डॉक्टर हो चाहे वो रेडियोलॉजिस्ट हो, जो अल्ट्रासोनोग्राफी कराएगा उसको छः महीने की ट्रेनिंग की आवश्यकता है। इस आवश्यकता को दिल्ली हाई कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया था, यानी उसको कैंसिल कर दिया। ये कैसे हो सकता है, नहीं करना है। फिर इस रूलिंग को, ये जो नया रूल बन गया फिर ये आपका कोर्ट ने दिया फैसला, तो इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया, तो उसको सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। The Indian Radiological and Imaging Association stressed the lack of preparation in an M B S program to conduct ultrasound procedure. ठीक है, उसने कहा वहाँ तो हो नहीं सकता है ये, which was part of M B S course में ऐसा हो नहीं सकता है, which was part of discipline of radiology. Radiology के डिसिप्लिन, डिसिप्लिन का अर्थ हो गया ब्रांच। यहाँ ध्यान रखना बच्चों, इसमें डिसिप्लिन शब्द का अर्थ है ब्रांच। हम कहते हैं ना आपको, आपका क्या डिसिप्लिन था बी ए में, तो आपका मतलब ये नहीं है कि आपका क्या वो था, क्या कहते हैं डिसिप्लिन को वैसे बाजू भाषा में आपका डिसिप्लिन, ये आदमी डिसिप्लिन्ड है, ठीक है ना आपका, ठीक है ना। तो वो क्या है, इसका डिसिप्लिन रेडियोलॉजी का पार्ट था लेकिन उसमें करना था नहीं। और इस संस्था ने साइट का मतलब एग्जाम्पल देना, cited the relevant Medical Council of India guidelines, और इंडिया काउंसिल ऑफ गाइडलाइंस को भी उन्होंने जो उसके जो तर्क संगत वो थी गाइडलाइंस थी, ठीक है, लॉ पे आधारित, उसका भी उदाहरण दिया। साइट का मतलब होता है to give an example, to give an example, ठीक है। और फिर क्या किया, फिर सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हाई कोर्ट के जजमेंट को दो हज़ार अठारह को स्टे कर दिया। स्टे का मतलब उसको रोक देना, स्टे का यहाँ पर स्टे का यूं स्टे का ठहरना होता है, टू स्टे इन ऑर्डर कर होता है टू सस्पेंड इट्स ऑपरेशन, उसके लागू होने से उसको मना कर दिया, ठीक है, एज एन इंटरफियरेंस। और उसने सुप्रीम कोर्ट ने उसको इंटरफियरेंस माना, टांग अड़ाई टांग अड़ा दी दिल्ली हाई कोर्ट ने, in legislative policy intended to further the objectives of the law in the face of grave misuse of prenatal diagnostic procedures. इसको ये माना। अब ये सब पढ़ के आपको बारीकी से बार बार पढ़ के समझना पड़ेगा, जो मेन चीज़ है मैं आपको समझा देता हूँ। उसने कहा ये तो आपके उसमें अड़चन डालना हो गया। लेजिस्लेटिव पॉलिसी वो पॉलिसी होगी कि जो लॉ पे आधारित है, और लॉ तो संसद ने पास किया होगा। Intended to further the objectives, और इसका इंटेंशन क्या है, इसका इरादा क्या है कि जो लॉ के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, उसके जो आपके उद्देश्य हैं, उनको आगे बढ़ाना। यहाँ पर फर्दर आपका वर्ब है, और आपको ये मौका मिल रहा है बच्चों, नहीं फर्दर तो आपको आप कहोगे फार की ये कंपेरेटिव डिग्री है, far, further and the furthest, है ना, ये एडजेक्टिव भी है नो डाउट, लेकिन यहाँ पर ये वर्ब है, ध्यान रखना। और ये फ्रेज है टू फर्दर the adjectives, अपने उद्देश्यों को आगे बढ़ाना, आप, ठीक है ना आपका। ये फर्दर्ड ये वर्ब है, ध्यान रखना बच्चों। तभी तो कह रहा हूँ आपको, ऐसे ये ग्रामर थोड़ी सिखाती है आपको कि फर्दर का प्रयोग वर्ब के रूप में, कहीं पढ़ोगे तभी तो आएगा। ही फर्दर्ड, ठीक है ना आपका, the objective of his life by learning many languages. तो उस आदमी को लगा कि मैं अपने जीवन के उद्देश्यों को आगे तभी बढ़ा सकता हूँ जो बहुत सारी भाषाएं सीखूं, ये इसका मीनिंग हो गया, ठीक है। In the face of, in the face of मतलब क्या हुआ कि ऐसे उनके चैलेंज थे, तभी तो कानून बना। चैलेंज क्या था? Grave misuse of prenatal diagnostic procedures. Prenatal, natal का अर्थ होता है जन्म से पूर्व, प्री नेटल का अर्थ क्या होता है, ये बड़ा सबको आना चाहिए, प्री नेटल जन्म से पूर्व, बिफोर बर्थ, ठीक है। एंड पोस्ट नेटल का अर्थ होता है आफ्टर बर्थ। न्यू नेटल का अर्थ होता है जो नया पैदा हुआ है, <laughs> newly born. This how we learn, ठीक है ना आपका। जो माताएं जिन जिन्होंने बच्चों को जन्म दिया है, ठीक है ना, तो कहेंगे आपका क्या कैसे कहेंगे, प्रेग्नेंट नहीं बोलना चाहता मैं, ठीक है, okay. Women in family way, in family way phrase है, इसका अर्थ होता है, ठीक है ना आपका, कैरिंग, एक्सपेक्टिंग। प्रेग्नेंट बोलना थोड़ा सा अजीब लगता है। Women in family way need proper prenatal and postnatal care, ये बोलोगे केयर मतलब देखभाल। वो माताएं जो आपके फैमिली वे में हैं उनको जन्म से, बच्चे के जन्म से पूर्व और बच्चे के जन्म के बाद में अच्छी केयर की आवश्यकता है। ये यार पता नहीं क्यों अपने आप बढ़ जाता है, जगह कम बचती है मेरे पास में। इसमें आ गया आपका। तो कोई प्रेग्नेंट लेडी जो हॉस्पिटल जाती है तो उसको कौन से वार्ड में रखा जाता है? उसको रखा जाता है कहाँ? प्रीनेटल वार्ड में। और जो वो लेबर रूम से बाहर आती है तो उसको कहाँ रखा जाता है? उसको रखा जाता है पोस्ट नेटल वार्ड में, ठीक है। और बच्चे को थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो उसको कहाँ रखा जाता है? न्यू नेटल वार्ड में। तो मतलब कॉमन वर्ड्स हैं, आपको हमको सबको आने चाहिए। आयो आयो सुनिए आपका। तो ये इसके लॉ के फर्दर क्या करोगे ऑब्जेक्टिव? ये लॉ इसलिए बनाया गया क्योंकि ये डायग्नोस्टिक जो प्रोसीजर्स हैं, अल्ट्रासाउंड करना, ये करना, वो करना, इसका ग्रेव सीरियस मिसयूज हो रहा था, तो उसको रोकने के लिए ये लेजिस्लेशन बनाया गया है। तो इसमें आप क्यों टांग अड़ा रहे हो? ठीक है, ओके, आप नीचे आ जाओ। अभी बहुत छोटा हुआ है बच्चों, बहुत लंबा हो गया ये। Adherence to public policy, adherence का अर्थ होता है कंप्लायंस। इसे लंबा टाइम इसलिए भी लगा क्योंकि इसमें बहुत सारे वर्ड थे। एडहेरेंस का कंप्लायंस, अनुपालना, पब्लिक पॉलिसी की अनुपालना। The Supreme Court last year ruled that the non maintenance of medical records as per section इतना could serve. एक बार सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि हमने जो रिपोर्ट थी ना, आपको हर महीने भेजना है, स्टेट ने क्वार्टर में एक बार भेजना है, इसको अगर नॉन मेंटेन किया, इसको आपने अगर मेंटेन नहीं किया, आपने रिपोर्ट नहीं भेजी, तो ये जो है it can serve as a conduit in the grave offence of foeticide. तो ये फीटिसाइड का रास्ता बन सकता है। कॉन्ड्यूट का मतलब यूं पाइप होता है, कॉन्ड्यूट मतलब पाइप होता है ना। बिजली का तार बिछा रहे हो तो बिजली का तार थोड़ी लगाओगे जब जमीन में, उसमें पाइप डालोगे, पाइप के अंदर बिजली का तार डालोगे, तो उसको कहते हैं कॉन्ड्यूट। और इसका दूसरा फिगरेटिव अर्थ होता है पैसेज, यानी रास्ता, वे। उसमें आ गया आपका। तो अगर ये नहीं किया गया ना, तो ये जो फीटिसाइड के ऑफेंस है, ग्रेव मतलब सीरियस ऑफेंस है, ऑफेंस का कोई भी आपका इलीगल काम, उसका रास्ता बन जाएगा। अब समय आ गया आपके नहीं। It will become, it will serve as a conduit in the grave offence of foeticide. Foeticide का मतलब भ्रूण की हत्या। अमेरिकन की स्पेलिंग ये है फीटिसाइड, हमारी स्पेलिंग आपको ये है फीटिसाइड, इसको प्रोनाउंस करो फीटिसाइड। वन वर्ड सब्जेक्ट कितने बार आता है? किलिंग ऑफ एन एम्ब्रियो या फीटस, एम्ब्रियो नहीं कहना, फीटस, दोनों थोड़ा फर्क है टेक्निकल। फीटस, तो फीटस का हत्या is called cide, foeticide. Cide लग गया सब आपका, वो किलिंग हो गया, रेजिसाइड, सोरोरिसाइड, फ्रेट्रिसाइड, मैट्रिसाइड, my God बहुत सारे हैं आपका दुनिया भर के साइड है, रेजिसाइड, जेनोसाइड, कभी कराएंगे इनको वोके में आप, ठीक है। तो साइड लग गया उसका मतलब किलिंग हो गया, ठीक है। पैरिसाइड, माँ बाप दोनों कहते हैं, is called parricide. तो बेंच ने hence dismiss the plea, plea का मतलब रिक्वेस्ट, या प्ली करते हैं रिक्वेस्ट, ध्यान रखना, ठीक है।
अर्नेस्ट रिक्वेस्ट, जोरदार request. The court did not listen to my plea, court ने मेरी रिक्वेस्ट फरियाद नहीं सुनी। The court did not listen to my plea. सब बढ़ाने चाहिए हम तो, बहुत सारे वर्ड्स हैं इसमें। तो ये फेडरेशन थी कोई Obstetrics and Gynaecological Society of India की, ठीक है, to treat inaccuracies in paper work as clerical errors, उसको क्लरिकल एरर मानना कोर्ट ने नहीं माना। फिर कोर्ट ने क्या किया, कोर्ट ने दो हज़ार सोलह के अपने जजमेंट में, अब ये कई एसोसिएशन जिन्होंने केस किए थे, ये ये एक एसोसिएशन नाम और है, कोर्ट ने ऑथराइज किया कि अगर कोई ऐसे गलत काम करते हैं तो उनके इक्विपमेंट को सीजर कर दो, सीज कर दो, सीज कर दो, कॉन्फिस्केट करना, ऑथराइज कर दिया, पुलिस को ऑथराइज कर दिया कि आप इनके जाके अल्ट्रासाउंड मशीन, सीटी स्कैन की मशीन है, सब उठा के ले आओ, है ना। सीजर, सीजर बना हुआ है सीज से, सीज का तो कॉन्फिस्केट करना, जब्त करना, बस फर्क ये है कि सीजर आपका नाउन है, कॉन्फिस्केशन, सीजर का अर्थ हो जाएगा कॉन्फिस्केशन। ये आना चाहिए, मतलब कहीं एग्जाम आ जाए तो सिनोनिम में। तो इन सामान के कॉन्फिस्केशन का अधिकार उन्होंने दे दिया, क्लिनिक में से उठा के ले आओ। And the suspension of the registration, और उनका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर दो एज वेल एज, ठीक है, और स्पीडी डिस्पोजल करो केसेस का बाय the states, ठीक। Many of the court strictures, ये अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है स्ट्रिक्चर्स, ठीक है। स्ट्रिक्चर्स का अर्थ होता है क्रिटिसिज्म, ध्यान रखना। अब वो कह रहा है कि आपका यार ये जो स्ट्रिक्चर्स कोर्ट ने जो क्रिटिसाइज किया है कि ऐसा गलत काम हो रहा है, इसको रोकना है, ये करना है, वो करना है, तो वो कह रहा है कि इसका संदर्भ एक पुराने लिटिगेशन की तरफ भी है। Go back to means it has a reference to litigation in the early years of the legislation, ठीक है ना। तो शुरुआत में लेजिस्लेशन आया है ये वाला, ये जो ये एक्ट है पी एन डी पी वाला, तो कई लोगों ने इसमें बहुत सारे केसेस हुए, कोर्ट केसेस हुए, ठीक है। और जो केस हुए थे स्पीयर हेड, मतलब आपकी जिन्हें अगुवाई की, स्पीयर हेड का अर्थ होता है अगुवाई करना, टू लीड। और ये कोर्ट केस को किसने स्टार्ट, किसने लीड किया, वो था Centre for Inquiry into Health and Allied Themes. बहुत सारे केसेस हुए हैं, कैसे कैसे कर सकते हैं आप। फिर कोर्ट ने सरकार की तरफ से कहा होगा कि इसको रोकना जरूरी है भाई, सेक्स का रेशो पूरा बिगड़ रहा है, जितने कठोर नियम होगा, ठीक है। स्पीयर हेड, ठीक है ना। इसके एक देता हूँ आपको, अन्ना हजारे, ओहो कितने हाँ हो गया। तो स्पीयर हेडेड, आप समझे आपका the fight against, आजकल गुम हो रखे हैं, पता नहीं हजारे साहब कहाँ हैं। इसका मतलब क्या हुआ, करप्शन के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ाई की अगुवाई अन्ना हजारे जी ने की। तो मैंने आपको इस पेड़ को भी संदेश दे दिया। आप आगे चलो, thank God खत्म हो गया ये। क्रूशियली मीन्स इंपॉर्टेंटली, इसका अर्थ होता है ये एडवर्ब है इंपॉर्टेंटली, और ये सेंटेंस क्वालिफायर है, सेंटेंस शुरुआत में लगाते हैं क्रूशियली। और आप कह रहे हो it is important that, आप समझे आपका, it is important that the alarming decline, तेजी से जो कमी हुई ना उसको कहते हैं अलार्मिंग डिक्लाइन, डिक्लाइन में कमी। विटनेस में जो देखी गई इन रिसेंट डेकेड्स, हाल ही दशकों में, in India sex ratio at birth, जो देखा गया इंडिया के सेक्स रेशो में एट बर्थ, पैदा के टाइम में, बाद में नहीं, पैदा के टाइम में। Calls for means demand, call for एक फ्रेज है जिसका अर्थ होता है डिमांड, ठीक है। कोई डिमांड करता है कि जो पब्लिक पॉलिसी बनी, जैसे एक्ट बना है, ठीक है ना आपका, उसकी जो कंप्लायंस होनी चाहिए उस कंप्लायंस में कोई समझौता नहीं होना चाहिए। ये बहुत सुंदर कोलोकेशन है, अनकम्प्रोमाइजिंग, ऐसे सीखते हैं, ये ग्रामर थोड़ी सिखाई गई बच्चों। अनकम्प्रोमाइजिंग एडहेरेंस का अर्थ होता है स्ट्रिक्ट कंप्लायंस। पब्लिक पॉलिसी बन गई, एक्ट बन गया, पब्लिक पॉलिसी हो गई वो। And that is more than is evident from evolving case law. और जो केस लॉ आ रहे हैं सामने, इवॉल्व कर होता है उनका धीरे धीरे क्रमिक विकास होना, प्रोग्रेस होना, वो केस आते हैं, ये दर्शाते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट है इन रूल को, पब्लिक पॉलिसी को स्ट्रिक्ट कंप्लायंस बहुत ज़रूरी है, नहीं तो देश का जो सेक्स रेशो है जो अभी ठीक होने के तरफ जा रहा है वापस बिगड़ जाएगा। तो I hope कि बच्चों आपको समझ आया। ये बहुत बड़ा था, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत बड़ा था ये, ठीक है, और टाइम भी लग गया, मेरे ख्याल से लगभग ये दो घंटे के आसपास का हो गया शायद मेरे ख्याल से, if I am not wrong, ठीक है। तो चलो, पसंद आया तो इसको लाइक करना, शेयर करना, पूरा देखना बच्चों, बहुत कुछ सीख जाओगे, ठीक है। Okay, see you in the next video, thank you so much.